हाँ जी, गुड इवनिंग। कैसे हो आप लोग? ठीक है सर, हम लोग तो अब आपकी डिमांड पूरी की जाए और हम लोग स्टार्ट करें फॉरेक्स। फॉरेक्स में ना थोड़ा सा मुझे पढ़ाते हुए डर लगता है, उसकी वजह समझ लीजिए। मेन चीज है कि एक है बिड आस्क रेट, बेसिक है बिड रेट आस्क रेट। अब यार दिक्कत क्या होती है कि मेरे पास वो भी बच्चे हैं जो पहले कहीं ना कहीं क्लास लिए हुए हैं, तो किसी टीचर ने ऐसा हो सकता है कि बिड रेट और आस्क रेट किसी और एंगल से समझाया होगा, बैंक के एंगल से समझाया होगा और आपको समझ में आ गया होगा, मैं मान के चल रहा हूँ। मैं कस्टमर के एंगल से समझाऊं या मैं बैंक के एंगल से समझाऊं या मैं उसको अपोजिट करवाऊं, वो प्रॉब्लम कहाँ होती है क्योंकि पहले से वो समझा हुआ है आप। तो प्रॉब्लम ये होती है कि यार अब तो एग्जाम है और मैं मेरा जो मेथड है वो आपको नया लग रहा होगा। इंपॉर्टेंट किसकी मैं बात कर रहा हूँ, सिर्फ बिड रेट और आस्क रेट। और मैं नहीं चाहता कि इस समय आप रिस्क लो, वो भूलिए और मेरा वाला सीखिए, मैं ऐसा नहीं चाहता। तो सर आप क्या चाहते हो? मैं चाहता हूं कि जब मैं आपको बिड रेट और आस्क रेट समझाऊंगा कि बिड कौन सा रेट है और आस्क कौन सा रेट लेना है, और आपको ऐसा लग रहा है कि सर हमको तो पहले से आता है, तो आप उस लेक्चर को उसको थोड़ा सा स्किप कर देना। क्यों? क्योंकि बहुत तकलीफ हो जाएगी बाद में, क्योंकि यार मैं किसी और एंगल से बोल रहा हूँ, आप किसी और एंगल से समझ रहे हो, तो वो सब समस्या आ जाती है। ठीक है, अगर आपको बिड रेट और आस्क रेट पहचानना आता है तो आप उसको फा-, फास्ट फॉरवर्ड कर दीजिएगा उस लेक्चर को, सिर्फ जहां मैं बिड और आस्क समझाने की कोशिश कर रहा हूं। टाइम लगेगा सर, है ना, तो आप बेकार का ये क्वेश्चन नहीं पूछोगे कितना टाइम लगेगा, कैसा होगा। टाइम लगेगा, मुझे टाइम चाहिए। छोड़ो आपसे क्या बात करनी है, करना करवाना तो मुझे ही है। तो चलो स्टार्ट करते हैं भगवान का नाम लेके। और चैप्टर का नाम क्या है? फॉरेक्स। फॉरेक्स के मामले में कुछ बच्चों ने मुझे सलाह दिया था, आजकल तो बच्चे सलाह देते, तो उन्होंने मुझे सलाह दिया था, पता नहीं कि सर देखो ना, पोर्टफोलियो मैनेजमेंट पिछले अटेम्प्ट में बहुत आया था और फॉरेक्स तो बहुत ही कम आया था। हाँ तो सर हम लोगों का अनुमान है, अनुमान तो आप भी लगा सकते हो, मैं भी लगा सकता हूँ, तो हम लोगों का अनुमान है कि इस, इस अटेम्प्ट में क्वेश्चन पेपर में फॉरेक्स ही फॉरेक्स आएगा। ये मेरा कहना नहीं है, पता लगा फॉरेक्स नहीं आया तो फिर मेरे नाम से चिल्लाओगे, ये मेरा कहना नहीं है। कुछ बच्चों के मेरे पास मैसेज आते हैं और कमेंट्स आते हैं, तो उन्होंने कहा इस बार फॉरेक्स के चांसेस है, और पता नहीं हो सकता उनकी गैसिंग भी सही हो। हम तो सारे ही चैप्टर कर रहे हैं, हम तो पोर्टफोलियो मैनेजमेंट भी करेंगे, पता लगा रिपीट कर दिया फिर से, लो भाई पोर्टफोलियो लो, बहुत गैसिंग कर रहे थे ना आप लोग। खैर हम फॉरेक्स कर रहे हैं, हम टाइम पास ना करें।
फॉरेक्स में जो डिस्कशन करना है, जिन लोगों के पास एग्जाम ओरिएंटेड बुक्स रखी हुई है, जिन लोगों के पास एग्जाम ओरिएंटेड कॉपी रखी हुई है, उन्हें इस सीट की ज़रूरत नहीं है। वो अपनी कॉपी खोल लीजिए, अपनी बुक ओपन कीजिए, सारे के सारा मैं वहीं से करवा रहा हूँ, आप भी जानते हो। जिन लोगों के पास नहीं है सर, उन्हें थोड़ी तकलीफ होगी, डिस्क्रिप्शन में जाओगे आपको नोट्स मिल जाएगा, चाहो तो प्रिंट आउट ले लेना, थोड़े पैसे खर्च करने होंगे। तो फॉरेन एक्सचेंज रिस्क मैनेजमेंट में हमें एक तो पढ़ना बेसिक्स और बहुत सारा पॉइंट्स, मैं ये डिस्कस नहीं कर रहा हूं कि क्या-क्या पॉइंट्स पढ़ना, बहुत सारा पढ़ना है। और मेरा जो अनुभव रहा है वो ये रहा है कि बच्चों को बेसिक्स नहीं आता, और बेसिक्स नहीं आता उसकी वजह से ये सब समस्याएं आती है। बेसिक्स में क्रॉस रेट नहीं आता बच्चों को, सारे ही क्वेश्चंस तो क्रॉस रेट के हैं, क्रॉस रेट्स नहीं आता, बिड रेट आस्क रेट नहीं आता। तो बस मैं बेसिक्स पे थोड़ी सी ज्यादा मेहनत करूंगा। एक बार बेसिक्स हुआ तो इन सब में कोई प्रॉब्लम नहीं। सर इसमें से आपका फेवरेट कौन सा है? जो मेरा फेवरेट है ना वो है फॉरेन करेंसी एक्सपोजर, ये मेरा फेवरेट है फॉरेन करेंसी एक्सपोजर। इसी में करेंसी ऑप्शन है, करेंसी फ्यूचर है, करेंसी स्वैप है, तो बहुत सारी चीजें। Currency exposure, money market cover है, लीडिंग एंड लैगिंग्स है, बहुत सारी चीजें। ये मेरा फेवरेट है, तो कोशिश करना इसको अच्छे से करें, ठीक। लेक्चर टोटल मिलाकर कितने पार्ट्स में रहेंगे? लेक्चर वैसे तो टोटल मिलाकर दो पार्ट्स में रहना चाहिए। आज की क्लास का क्या टारगेट है? आज की क्लास का टारगेट है इस पार्ट का कि मैं एटलीस्ट यहां तक काम कर पाऊं। उसकी वजह सुनोगे पॉइंट नंबर फाइव का, क्योंकि यहाँ बड़े सारे क्वेश्चंस, बहुत सारे क्वेश्चंस है जो मैंने स्टडी मैट से उठा रखे, तो टाइम लगेगा दो घंटे में इतना। और कोशिश रहेगी, क्योंकि इधर एक एक क्वेश्चन ही है, तो कोशिश रहेगी कि अगले पार्ट में ये हो जाए। और अगर मान लो अगले पार्ट में ये नहीं हो पाया सर, तो के थर्ड पार्ट लाएंगे। मैं आपसे क्यों पूछूं, थर्ड पार्ट भी लेकर आऊंगा। मुझे आपको ऐसा लग रहा है सर ऐसे में तो बहुत लंबा जा रहा, पोर्टफोलियो कर लीजिए, पोर्टफोलियो मैनेजमेंट ऑलरेडी डला हुआ है, आप कहोगे तो मैं आपको लिंक भी शेयर कर दूंगा। मेरा पोर्टफोलियो मैनेजमेंट का भी रिवीजन डला हुआ है, मुझे शांति से काम करवाने दीजिए। ठीक है सर, लेक्चर खत्म कीजिए, स्टार्ट करते हैं बेसिक से। सर फॉरेक्स फॉरेन एक्सचेंज है क्या, वो बाद में सब समझ में आ जाएगा, है क्या, क्यों पढ़ रहे हो, ये मैं समझाने वाला नहीं हूं। तो बेसिक्स में पॉइंट नंबर वन, और हम बात किसकी कर रहे हैं, exchange rate. Sir exchange rate क्या होता है? एक्सचेंज रेट मतलब वो यार वो बता रहा है कि एक डॉलर बराबर कितने रुपए का आएगा। तो इसको ना दो तरह से एक्सप्रेस कर सकते हैं, एक तो हम किस से डायरेक्ट कोट और एक किस रूप में इनडायरेक्ट कोट। डायरेक्ट कोट की बात करूं और मैं बात करूं इंडिया में, तो इंडिया की होम करेंसी कौन सी है? रुपीस। और यूएस की मतलब वह है फॉरेन करेंसी, और वहां क्या चलता है? डॉलर। तो इंडिया के लिए डायरेक्ट कोट हो गया एक डॉलर बराबर कितना रुपए, अस्सी हो सकता है एक डॉलर पर। ये क्या सीधा सीधा दिख रहा है ना सर, ऐसे ही तो बोलते हैं एक डॉलर कितने, लेकिन नहीं, कभी कभी बैंक ऐसे भी बोलती है रुपीज वन, एक रुपए में कितना डॉलर, इस तरह से भी कभी कभी कोट दे देती है। इसको क्या बोला जाता है? Indirect quote. Direct quote, indirect quote. तो सर डायरेक्ट कोट का मतलब एक डॉलर, इंडिया की बात कर रहा हूं, होम करेंसी कितनी एक फॉरेन करेंसी के बदले में। खैर ये सब डेफिनेशन आना नहीं है, पर सर ठीक है। और क्या सर हमें डायरेक्ट कोट और इनडायरेक्ट कोट की कभी जरूरत पड़नी है? नहीं पड़नी है। एक क्वेश्चन भर आया था जिसमें फंसाया है उसने, बाकी जरूरत ही नहीं है। डायरेक्ट कोट इनडायरेक्ट कोट आपके काम नहीं आएगा। बाकी ये जरूर सीख लेना, एक डॉलर अगर अस्सी रुपए का है तो एक रुपया में कितना डॉलर, तो आप भी जानते हो वन से डिवाइड करना पड़ेगा, वन डिवाइडेड बाय एटी करोगे। ब्रांच, फॉरेन ब्रांच अपने पढ़ रखा है, फॉरेक्स भी पढ़ रखा है। तो पहला जो था वो क्या था, वो था कुछ मीनिंग कि ये क्या होता है एक्सचेंज रेट, और इसको पढ़ने की, इसको रिवीजन करने की जरूरत ही नहीं। आगे चले, यस, ये काम की चीज है, ये आपको इसकी जरूरत पड़ेगी, किसकी, पॉइंट नंबर टू की, कन्वर्जन ऑफ करेंसी, इसकी जरूरत पड़नी है, क्योंकि पूरे फॉरेक्स में इसके बिना काम नहीं होना है। और मैंने बहुत सारा एग्जाम्पल नहीं ल-, करवा रखा कि यार एग्जाम्पल करवा रहा हूं आराम से, हमारे पास बहुत टाइम है, नहीं। तो अब क्या है क्वेश्चन, रेट इस तरह से देख, रुपीज पर डॉलर, इसका मतलब क्या है सर? रुपीज पर डॉलर का मतलब रेट किसका दिया है एक्चुअल, डॉलर का, रेट डॉलर का दिया। जो बेस करेंसी है ना वो ये है, बेस करेंसी बोला जाता है। किसका रेट, किसका रेट, डॉलर का, कि एक डॉलर में सत्तर रुपए पचास पैसे, एक डॉलर बराबर है सत्तर रुपए पचास पैसे के, या एक डॉलर खरीदने जाओगे या बेचने जाओगे तो सत्तर रुपए पचास पैसे का। अभी बिड आस्क का झंझट नहीं। तो एक लाख डॉलर कितने में मिलेगा? एक डॉलर अगर सत्तर रुपए पचास पैसे में मिलेगा तो एक लाख डॉलर कितने में मिलेगा? सबसे इंपॉर्टेंट, सबसे इंपॉर्टेंट सुनो, डिवाइड और मल्टीप्लाई नहीं बनने वाला है अगर ठीक से सुनोगे नहीं मेरी बात। और मैं कोई यूनिटरी मेथड नहीं करवाने वाला हूं, यूनिटरी मेथड उतना टाइम भी नहीं है। तो सर करना कैसे? करना बड़ा सिंपल है। ये कौन सी करेंसी सर? ये डॉलर है, यहाँ डॉलर है ना, और साहब रेट किसका दिया है? डॉलर का ही दिया है। अगर ये दोनों जिस जो करेंसी दी है उसी का रेट दिया है, वही बेस करेंसी, तो सीधा मल्टीप्लाई करके आंसर निकाल।
ठीक है, लेकिन ये ऐसा नहीं होता, ये होता डॉलर पर रुपीस। मतलब यहाँ देखो ये कौन सी है, डॉलर पर, ये क्या दिया है, रुपीस। तो अब क्या करोगे, अब डिवाइड करोगे। इंपॉर्टेंट है, जो दिया हुआ है क्या उसी का रेट दिया है, यस तो मल्टीप्लाई, और नहीं तो डिवाइड। ठीक है, बाकी जिनको यूनिटरी आता है वो यूनिटरी मेथड से करते बैठे। एग्जाम्पल नंबर थ्री उठाया, एग्जाम और टू क्या, टू कहाँ गया यार, टू नहीं है, काम का नहीं है, टाइम पास कर रहा था। एग्जाम्पल नंबर थ्री, जिन लोगों के पास एग्जाम ओरिएंटेड बैच है, बोलो रेट किसका दिया है, पाउंड का। क्या ये भी पाउंड है? नहीं सर ये डॉलर है, तो क्या होगा, डिवाइड होगा। बस कुछ नहीं करना है, यहाँ जो करेंसी है रेट भी उसी का दिया होता, बेस भी उसी का दिया होता तो मल्टीप्लाई, नहीं तो डिवाइड, आंसर आ जाएगा। क्या सीखने को मिला, जो करेंसी दिया हुआ है अगर उसी का रेट दिया तो मल्टीप्लाई, नहीं तो डिवाइड। सर ये एग्जाम में आता है क्या? क्या बात कर रहे हैं, ये समस्या, इसके लिए मैं बात कर रहा था बिड रेट आस्क। जिन लोगों को पहले से आता है, जो मुझसे नहीं पढ़ा कहीं और से पढ़ा, तो प्लीज वो इसको स्किप करे, पॉइंट नंबर थ्री को आगे चल सकता है। और जिन लोगों को जो मुझसे पढ़ा है या जिन लोगों को नहीं आता तो वो रुक सकते। तो सर क्या है बिड रेट आस्क रेट, अब सुनो के ध्यान से। बैंक जो काम करता ना यार, वो करेंसी बेचने और खरीदने का करता है। बैंक आपको डॉलर खरीदना किसके पास जाओगे, बैंक के पास जाओगे। बैंक आपसे डॉलर बेच बे, बेचेगा भी और खरीदो, तो बैंक को क्या फायदा? तो सिंपल सी बात है, बैंक क्या कर सकता है, बैंक क्या करता है, ऐसा रेट देता किसका कि हम डॉलर ये रेट दे रखा है, ये सर बेचेंगे तो महँगे में और खरीदेंगे तो सस्ते में। बैंक वही तो करता है, बैंक आपको कोई भी चीज बेचेगा तो महँगे में ही बेचेगा, इट मीन्स कस्टमर खरीदेगा कोई भी चीज तो महँगे में खरीदेगा। और अगर बैंक आपसे खरीदता है, बैंक क्योंकि आपके पास बैंक आपसे खरीदता, आपके पास कहाँ से आ सकता है डॉलर? सर एक्सपोर्ट किया होगा, उधर से डॉलर आया होगा, हम डॉलर लेके बैंक के पास जाएँगे तो बैंक आपसे खरीदेगा तो सस्ते में। जिस रेट पे बैंक खरीदता है करेंसी, कम में ही खरीदेगा, उसको बोला जाता है बाइंग रेट। याद रखना, यहाँ दिक्कत होती है, मैं बैंक के एंगल से बात करूँगा पूरी की पूरी, और कुछ बच्चे कस्टमर के एंगल से बात करते हैं तो सब कंफ्यूजन क्रिएट होता है। बाइंग रेट और इस रेट को कौन, इस रेट से बैंक बेचता है सर, तो इसको कौन सा बोलते हैं हम, सेलिंग रेट बोलते हैं। सेलिंग रेट को प्यार से यहाँ क्या बोला जाता है, आस्क रेट, और इसको क्या बोलते हैं, बिड रेट। बस यही समझाया। और इन दोनों के बीच का जो डिफरेंस है ना, इन दोनों के बीच का, उसको बोला जाता है बिड आस्क स्प्रेड का मतलब बैंक का मार्जिन कितना, पचास पैसे कमाता है बैंक।
ठीक है, पता नहीं स्प्रेड करके आया था पिछले, पिछले ही एग्जाम में कोई क्वेश्चन आया था जिसमें फॉरवर्ड ये, ये, इस, ये वाला स्प्रेड ना उसने ना सुनो पिछले एग्जाम में आया था क्वेश्चन, उसने, अ, स्पॉट रेट दिया था फॉरवर्ड रेट के लिए स्प्रेड दे रखा था, तो बच्चे स्प्रेड दे रखा तो बच्चे कंफ्यूज हो गए, भाई कुछ नहीं स्वैप पॉइंट्स के जैसे ले लेना। खैर वो क्वेश्चन भी करवा दूँगा। यहाँ तक कोई दिक्कत है क्या? बैंक के खरीदने का रेट, सिंपल, बैंक डॉलर खरीदेगा तो इस रेट पे, बैंक डॉलर बेचेगा तो इस रेट पे। जितना आसान समझ रहे हो उतना आसान नहीं है, अच्छे अच्छों की बैंड बज जाती है बिड रेट और आस्क रेट पहचानने में। सब चलो हो जाए, हो जाए। चलो एग्जाम्पल नंबर सेवन, ठीक से समझ रहा मैं क्या बोल रहा हूँ। एग्जाम्पल नंबर सेवन सुनते हैं। रुपीस पर डॉलर है 75.50, 75.75, कोई समस्या है इसमें? नहीं सर। अब क्या लिखा, मिस्टर राम इंपोर्ट गुड्स, इसको समझाना पड़ेगा भाई, यही तो समझाने वाली बात। ये कौन है सर? ये है बैंक, और ये कौन है सर? ये है राम, बैंक राम। और मैं राम ने क्या किया, इंपोर्ट किया, तो भाई इसको बाहर वाले को देना होगा, क्या देना होगा? इंपोर्ट किया तो डॉलर पेएबल है, तो बैंक से क्या खरीदेंगे सर? डॉलर खरीदेंगे और बदले में क्या देंगे? बदले में रुपीस देंगे सर। बात खत्म हो गई। अब सबसे इंपॉर्टेंट है रेट किसका दिया है, डॉलर। जैसे ही डॉलर है तो यहाँ पहचानो डॉलर क्या हो रहा है सर, डॉलर जा रहा है मतलब बैंक बेच रहा है, और बेच रहा है तो बैंक महँगे में बेचेगा, कस्टमर खरीदेगा तो महँगे में खरीदना पड़ेगा मजबूरी में, तो रेट कौन सा लेंगे, 75.7। तो बताओ एक लाख डॉलर के लिए कितना, तो फिर समझना, फिर समझना रेट क्या दिया है, डॉलर, सॉरी करेंसी कौन सी, डॉलर, और डॉलर ही दिया तो सीधा सीधा क्या हो जाएगा, मल्टीप्लाई हो जाएगा। इंपॉर्टेंट क्या है मैं फिर बोल रहा हूं, सबसे पहले पहचानो रेट किसका दिया है, किस करेंसी का, डॉलर का, और बैंक उस करेंसी को बाई कर रहा है कि सेल, सेल कर रहा है, सेल कर रहा है, तो आस्क रेट। ठीक, एग्जाम्पल नंबर आठ, फिर से बनाऊँ क्या? हाँ सर, फिर से बनाया मैंने बैंक, बैंक और ये कस्टमर, यूके का कस्टमर है। यूके में कौन सी करेंसी चलती है सर? यूके में करेंसी पाउंड वाउंड चलती है। हाँ पाउंड। इंपोर्ट किया है गुड्स किससे? यूएस से, तो सर देना होगा, यस, क्या देना होगा यूएस वाले को? डॉलर। तो इधर से क्या आना चाहिए? डॉलर, और बदले में क्या देना पड़ेगा? पाउंड।
ठीक, यूके कस्टमर को क्या खरीदना है? डॉलर। अब खरीदना मतलब बैंक बेचेगा। प्रॉब्लम कहाँ हो रही? प्रॉब्लम सुनो, प्रॉब्लम क्या होती है, बच्चे क्या सोचते, सर बैंक डॉलर बेचेगा, बेचेगा तो ये वाला रेट। मैंने ये नहीं बोला है, मैंने बोला है कि जो रेट क्या दिया है पाउंड, इसको देखो और देखो पाउंड किधर है, सर पाउंड इधर है, पाउंड आ रहा है मतलब बैंक खरीद रहा है, बिल्कुल बस यही समझना। अच्छा मतलब ये देखना है कि जिसका रेट दिया है बैंक उस करेंसी को खरीद रहा है कि बेच रहा है, बिल्कुल सही। जिसका रेट दिया है बैंक उस करेंसी को खरीद रहा है कि बेच रहा है, सर खरीद रहा है, खरीद रहा है। तो अब दूसरी सी समस्या फिर आ सकती है डिवाइड और मल्टीप्लाई वाली। तो सुनो फिर से देखो, रेट ये क्या है डॉलर, तो ये डॉलर दिया कि नहीं सर ये पाउंड है, तो डिवाइड हो जाएगा, ठीक है। चले जी यहाँ के रेट कौन सा आएगा सर, ये वाला, और डिवाइड होगा। Appreciation and depreciation of currency, point number one basic था, एक्सचेंज रेट क्या होता। पॉइंट नंबर टू में मैंने क्या करवाया सर, वही कन्वर्जन। पॉइंट नंबर थ्री में क्या करवाया, bid ask rate. Point number four appreciation and depreciation. ये क्या है सर, याद रखना इस लेक्चर को ध्यान से देखोगे, इस पॉइंट पे सुनोगे, पहले जो पढ़ रहे थे जो हमने किया उसको यहाँ भूलना पड़ेगा। सर क्या कह रहे हो, यहाँ चेंज है, यहाँ मैंने चेंज करवाया इसलिए सुनोगे ध्यान से। एक डॉलर सत्तर रुपए का है, ठीक। डॉलर एप्रिशिएट हो रहा है दस परसेंट से, डॉलर महँगा हो रहा है, एप्रिशिएट का मतलब क्या होता है, महँगा हो रहा है दस परसेंट से। तो बताओ न्यू एक्सचेंज रेट क्या होगा, तो सर सत्तर into one point one zero, दस परसेंट महँगा कर देंगे तो सेवेंटी सेवन। इसमें क्या सोचने वाली कोई बात है नहीं, बड़ा सिंपल है। एग्जाम्पल नंबर फोर्टीन, ये इसको ध्यान से देखना, इसको ध्यान से देखना। रुपीस पर डॉलर है सत्तर, dollar will depreciate by ten percent. अच्छा एक बात और मैं समझा समझाऊँगा समझाऊँगा। डॉलर will depreciate by दस परसेंट से सस्ता हो रहा, सस्ता हो रहा तो माइनस दस परसेंट करो या सीधा पॉइंट नाइन करो, आंसर कितना आ जाएगा सिक्सटी थ्री। कोई दिक्कत है क्या? नहीं। दिक्कत कहाँ होती है मैं आपको बता। एग्जाम्पल नंबर ट्वेल्व आपके सामने है, अभी ध्यान दोगे काम की चीज है। अगर क्वेश्चन में ये लिखा रहे, ये नहीं लिखा रहता, ये शब्द लिखा है if rupees will depreciated by 10%। शब्द ये होते इस क्वेश्चन में। इसमें पहला शब्द क्या लिखा है, डॉलर एप्रिशिएट हो रहा है दस परसेंट से, तो कोई शक की बात, लेकिन शब्द ये ना होकर शब्द ये होते कि अगर रुपया डेप्रिशिएट हो रहा दस परसेंट से तो फिर क्या करते, मान लो एक्सचेंज रेट यही है, सलाह दो। अगर होता कि अगर क्वेश्चन में यही रेट दिया होता, बोलता रुपया डेप्रिशिएट हो रहा टेन परसेंट से, तो फिर क्या करते सर? ठीक है, फिर वो हम डिवाइड वाला, कोई डिवाइड वाला नहीं, कोई कुछ नहीं, मैं जो बोल रहा हूं अब सुनो सुनो सुनो, आप जो है कॉन्सेप्चुअल सही है, मैं मुझे आपके कॉन्सेप्ट से कोई लेना देना नहीं है। अभी सुनो, मुझे क्या, मुझे वो करवाना जो आपको एग्जाम में, मुझे वो पढ़ाना आपको जो एग्जाम में आपको करके आना है। अगर लिखा रहता कि रुपया डेप्रिशिएट हो रहा है, पर रेट किसका दिया है, डॉलर का, मतलब रुपया डेप्रिशिएट हो रहा मतलब डॉलर एप्रिशिएट हो रहा है, एप्रिशिएट हो रहा है कितने परसेंट से, दस परसेंट से, तो हम ऐसे ही करते। इट मीन्स शायद चाहे शब्द ये हो चाहे शब्द ये हो, दोनों का आंसर एक ही आएगा। सर आप तो कुछ और ही पढ़ाते थे, मैं कॉन्सेप्चुअल पढ़ा रहा था, पर आईसीएआई के जितने भी क्वेश्चन आए हैं उन्होंने कहा कि भाई एक ही बात है, जबकि आप भी जानते हो एक ही बात नहीं है, दोनों बात अलग है। डॉलर एप्रिशिएट हो रहा है दस परसेंट से, रुपया डेप्रिशिएट हो रहा है दस परसेंट से, दोनों बातें अलग अलग हैं, पर आईसीएआई बोलता है दोनों बात एक ही है। तो सर जी दोनों बात एक ही है, हमें कोई झंझट नहीं है फिर तो। तो जिन्होंने कर भी रखा होगा पुराने क्लास, मेरी ओल्ड क्लासेस, अभी सुधर जाओ, आपका कॉन्सेप्ट अपने पास रखो। काम की बात यह है, अगर शब्द रहेगा डॉलर डेप्रिशिएट हो रहा है तो इनटू कर देना, अगर शब्द लिखा रहेगा रुपया डेप्रिशिएट हो रहा है तो देखना डॉलर का रेट दिया कि यस, तो सोचना कि रुपया डेप्रिशिएट हो रहा है मतलब डॉलर एप्रिशिएट हो रहा है, फिर इनटू कर देना, हो जाएगा। हाँ बोलो, हाँ सब हो जाएगा। आगे क्वेश्चन आएगा तो क्वेश्चन के साथ और करेंगे। Point number five, point number five क्या लिखा देखें, सुनो, पॉइंट नंबर फाइव में डिस्कस कर रहा हूँ, क्रॉस रेट इसके बाद। पॉइंट नंबर फाइव, बस इतना बताना मुझे। एक होता है होलसेल मार्केट, होलसेल का मतलब क्या होता होगा, जहां एक ट्रेडर दूसरे ट्रेडर के साथ डील करता है। एक होता है रिटेल मार्केट, जहां सर एक ट्रेडर पब्लिक के साथ डील करता है। अब समझना है ये क्या कहना चाहता है।
ये एक बैंक, क्या बैंक आपस में भी डॉलर खरीदना बेचना करती है? हाँ जी। ये दूसरी बैंक और ये पब्लिक, ठीक है। अगर मैं कहता हूं कि रेट है इंटर बैंक रेट, इसको आपस में जो लेन देन होता है उसे बोलते हैं इंटर बैंक रेट, और रुपीस पर डॉलर का इंटर बैंक रेट दे रखा है। सर क्या दे रखा है? 81.25 और 81.45, ये बिड और ये आस्क, मतलब यहां से इस बैंक ने इसको बेचा होगा। एक बैंक दूसरी बैंक को बेच रही है ना, हाँ सर, इसका इस ये मेन बैंक है, इसकी अटकी है, तो इसने खरीदा, इसने खरीदा तो दूसरी बैंक से कितने के, इसने रेट बताया, कोट कर रखा 81.25, 81.45। जब एक बैंक दूसरे बैंक को डॉलर बेच रही है तो अभी इस बैंक के लिए ये दूसरे बैंक कस्टमर टाइप का होगा, हालांकि आपस में लेन देन है। बेचने का रेट कौन सा है सर? बेचने का रेट ये वाला है, इसको बोलते हैं आस्क रेट। और इससे खरीद कर किसको दे रही है? पब्लिक को। तो सोच के बताना कि एक बैंक दूसरे बैंक से खरीद कर पब्लिक को बेच रही है तो उतने में ही बेचेगी कि कुछ प्रॉफिट पे बेचेगी? कुछ प्रॉफिट पे। एक बैंक दूसरे बैंक से खरीद कर अगर बेचेगी तो उतने में भी कि थोड़ा सा महंगा, महंगा, महंगा मतलब क्या मार्जिन प्लस करना पड़ेगा? यस। तो इसमें बेचते समय क्या हो जाएगा? मार्जिन प्लस हो जाएगा। मार्जिन बोल सकते हो, प्रॉफिट बोल सकते हो, ठीक है। अब सुनो, 81.25 का मतलब क्या होता है? यहां खरीदा जाएगा और इससे ये खरीदेगी। ये बैंक, ये बैंक मुझसे खरीद रही है, मैं इसको बैंक मान रहा हूं, कितने में? 81.25 में। उसने कहा कि 81.25 में खरीदेंगे आपको, हमने कहा ठीक। तो मैं जब पब्लिक से खरीदूंगा तो 81.25 में खरीदूंगा, उससे सस्ता खरीदूंगा? सस्ता, सस्ता खरीदोगे ना यार, खरीदूंगा तो सस्ते में खरीदूंगा। इट मीन्स यहां से क्या हो जाएगा, बिड रेट से मार्जिन क्या हो जाएगा? माइनस। इंपॉर्टेंट है, रट्टा मारते एक, एक बैंक, बैंक अगर इंटर बैंक रेट दिया, इंटर बैंक, बैंक आपस में, तो इसका मतलब है बैंक अगर बेचेगी पब्लिक को, बेचेगी तो और महंगे में बेचेगी। इट मीन्स बेचते वक्त मार्जिन क्या हो जाता है? प्लस। और अगर बैंक खरीदेगी कस्टमर से तो और सस्ते में खरीदेगी, तो खरीदते वक्त मार्जिन क्या हो जाता है? माइनस। बस और कुछ नहीं है, यही बात मैंने लिखवाया।
देखा, if interbank rates are given then commission और मार्जिन एडेड टू, कहाँ ऐड कर सकते हो? आस्क रेट में, और कहाँ से घटाते हो? बिड रेट से। क्या निकालने के लिए? कस्टमर रेट निकालने। ये था मेरा पॉइंट नंबर फाइव। ठीक है, ठीक है, बेचेंगे तो और महंगे में, खरीदेंगे तो और सस्ते। अब आ जाते हैं लास्ट पॉइंट सिक्स, जिसका नाम क्या है? क्रॉस रेट। अभी क्या चल रहा है? बेसिक्स, और बेसिक्स में लास्ट पॉइंट चल रहा है क्रॉस रेट। ठीक है, ठीक है सर। क्रॉस रेट है क्या, जरूरत क्यों पड़ती, इन सब चीजों के लिए टाइम नहीं है, पर भी थोड़ा सा अंदाजा ले लेते हैं। अगर मुझे ऐसी जगह जाना है, सपोज ऐसे समझाने के लिए, अगर मुझे यूके जाना है तो यूके में क्या चलता है? तो यूके में पाउंड चलता है। ये आपको थोड़ा बहुत आइडिया होना चाहिए, यूके में पाउंड चलता है, तो मुझे पाउंड खरीदना पड़ेगा, पाउंड लेकर जाना पड़ेगा यूके। अब मैं बैंक के पास गया और बैंक से बोला पाउंड चाहिए। बैंक ने कहा हमारे यहाँ तो पाउंड है ही नहीं है, डॉलर है। मैंने कहा डॉलर का क्या करूंगा यार, मुझे तो यूके जाना, यूएस थोड़ी नहीं जाना, यूएस में चलता है डॉलर, मुझे तो यूके जाना, वहां पाउंड लगेगा। तो उसने कहा पाउंड तो है ही नहीं है। मैंने कहा ठीक है यूके जाके देखेंगे। रुपया भरा जेब में, रुपया हमारे यहाँ की करें, और यूके पहुंच गया। और यूके पहुंचने पर मैंने कहा सर आपके यहाँ पाउंड मिलते हैं क्या? बोलते बिल्कुल मिलते हैं जी, हम यूके वाले, हमारे यहाँ तो पाउंड मिलेगा मिलेगा। मैंने कहा रुपया लेके आया हूँ। यूके वाले बोलते हमारे यहाँ रुपया नहीं चलता, रुपये की कोई वैल्यू नहीं है। हाँ अगर डॉलर लेकर आते ना तो हम एक्सेप्ट कर लेते। It means मुझे इंडिया से सबसे पहले क्या करना चाहिए, एग्जाम्पल दे रहा हूं, कुछ और मत समझ लेना। मुझे क्या करना चाहिए, मुझे रुपया देकर यहीं से इंडिया से पहले क्या खरीदना था, डॉलर। फिर डॉलर जा लेकर, डॉलर लेकर कहां जाना चाहिए था, यूके, और वहां से क्या खरीदना था, पाउंड। इस तरह की, क्योंकि यार ऐसा है कि चलो यार पाउंड तो मिल जाएगा, डॉलर भी मिल जाएगा और बहुत सारी ऑस्ट्रेलियन डॉलर मिल जाएगा, पर ऐसी कोई ना कोई तो करेंसी होगी जो बैंक के पास अवेलेबल नहीं होगी या यहाँ नहीं चलती होगी। तो ये सब सारी चीजें तो हम इसको डॉलर में कन्वर्ट कर लेते हैं जनरली और फिर डॉलर लेकर जाते हैं। तो इसी के लिए क्रॉस रेट की जरूरत पड़ती है। और क्रॉस रेट की जरूरत और कहाँ पड़ती है, क्रॉस रेट आर्बिट्रेज निकालने के भी काम आता है, वो मैं आपको समझा। पर सबसे पहले क्रॉस रेट निकालते कैसे हैं, क्रॉस रेट एग्जाम्पल से समझते हैं। इसमें भी कुछ लोगों का पुराना मतलब किसी और टीचर से पढ़ा होगा तो चाहो तो इसको भी वो स्किप कर सकते। एग्जाम्पल नंबर सिक्सटीन उठाया मैंने।
ठीक से सुनना, उसका ये कहना है रुपीस पर डॉलर, मतलब एक डॉलर सर साठ रुपए का, ठीक है, और सर एक pound dollar one point five zero का। इसका मतलब है कि सर पहले मुझे डॉलर खरीदना पड़ेगा, साठ रुपए खर्च करने पड़ेंगे, और फिर मुझे वहाँ जाके पाउंड खरीदना पड़ेगा, और एक पाउंड के लिए मुझे डॉलर चाहिए, और डॉलर वन डॉलर से काम नहीं चलेगा, मुझे one point five zero dollar खर्च करने पड़ेंगे। सवाल सिंपल सा है भाई, मुझे एक पाउंड के लिए कितने रुपए खर्च करने पड़ेंगे? एक पाउंड के लिए सर, एक पाउंड के लिए डेढ़ डॉलर लगने वाला है, यस, एक डॉलर साठ रुपए का है, तो डेढ़ डॉलर कितने का? नब्बे रुपए का। बात खत्म। लेकिन बात खत्म नहीं हुई, ये बड़ा आसान क्वेश्चन है, कुछ मुश्किल भी तो आ सकती है, तो कहीं ना कहीं मुझे आपको ट्रिक बतानी पड़ेगी कि ऐसा ट्रिक बता दूँ जिससे क्रॉस रेट के लिए हमको ज्यादा दिमाग ना चलाना पड़े। लॉजिक दे दूँगा पर लॉजिक के लिए टाइम ही नहीं है, ठीक है जी। तो अब सुनो, दिमाग क्या चलाने वाले, सुनना ध्यान से। हमें चाहिए क्या? रुपीस पर पाउंड। अब ध्यान से समझना मेरी बात, ध्यान से समझोगे तो दिक्कत नहीं होगी क्रॉस रेट। तो अब हमें सोचना क्या है, सोचना ये है कि ये चाहिए, ये चाहिए ना, ऊपर क्या लिखा है? रुपीस, सर ऊपर रुपीस लिखा है, ढूंढो यहाँ। अब यहाँ ढूँढने की कोशिश करो, रुपीस कहाँ, रुपीस कहाँ, रुपीस कहाँ, सर ये है और ऊपर ही लिखा है, रुपीस मुझे ऊपर चाहिए और ऊपर ही लिखा है, तो सीधा सीधा उठाकर साठ लिख देना, सीधा सीधा जो मुझे ऊपर चाहिए वो ऊपर ही मिल रहा है, तो सीधा उठाकर लिख देना। नीचे क्या चाहिए? पाउंड, ढूंढो पाउंड कहाँ है, पाउंड कहाँ, वाओ पाउंड नीचे ही दिया है सर, और नीचे ही तो चाहिए, तो सीधा उठाकर मल्टीप्लाई कर देना। मल्टीप्लाई तो करना ही है, मल्टीप्लाई तो हमेशा करना है, बस उसको सीधा उठाकर लिख देना और आंसर कितना आ जाएगा? नहीं, कोई दिक्कत, कोई दिक्कत नहीं सर, आगे दिक्कत होगी। क्या समझे अभी? कुछ नहीं समझे सर, बड़ी सिंपल सी बात है। आपने कहा रुपीज है तो हम ढूंढेंगे इसमें, और रुपीज ऊपर ही चाहिए, रुपीज ऊपर ही है तो सीधा लिख देंगे। लेकिन सर सुनो, अगर ये ऐसा होता तो फिर क्या करते, जरा बताओ फिर क्या करते? फिर ढूंढता रुपीज कहाँ, रुपीज कहाँ, रुपीज कहाँ, रुपीज ये नहीं है मान लो, रुपीज कहाँ, रुपीज, ओहो रुपीज तो ऊपर चाहिए और रुपीज नीचे लिखा है, तो क्या लिखूँगा फिर मैं सिक्सटी नहीं लिखूँगा, वन बाय सिक्सटी कर लूँगा। मतलब इसको इनडायरेक्टली मैं इसको कोट को चेंज कर रहा हूं, पर मैं वो उतना ज्यादा लॉजिक में नहीं जाना चाहता, मैं सीधा वन से डिवाइड कर लूँगा। अगर वो रुपीज ऊपर ही रहता तो कोई समस्या नहीं है, ठीक है सर। फिर से समझाओ, फिर से समझाओ, इस एग्जाम्पल के थ्रू समझाओ। मेरे ख्याल से बहुत सारे बच्चों को समझ में आ भी गया, फिर भी सुन लो।
ये क्या दिया है वो बाद में सर, ये सबसे पहले हम रुपीस ढूंढेंगे और जो कि किधर होना चाहिए, ऊपर ही होना चाहिए। रुपीस कहाँ, रुपीस कहाँ, ऊपर ही है सर, ऊपर ही, तो सीधा लिख लो 90, कोई दिक्कत। अब नीचे क्या दिखना चाहिए, पाउंड पाउंड नहीं डॉलर डॉलर डॉलर, ओ हो डॉलर दिख तो रहा है पर सर ये ऊपर लिखा हुआ है तो फिर तो वन से डिवाइड करना पड़ेगा। इट मीन्स जो चीज जहां चाहिए वहीं है तो ठीक, नहीं तो वन से डिवाइड कर दो, आंसर आ जाएगा रुपीज सिक्सटी। बाकी आप दिमाग चला लो। जिसको ऐसा लग रहा है कि हम रट रहे हैं सर, तो लॉजिक के लिए तो आपने रेगुलर क्लास में खूब लॉजिक समझाया। ये जो छह पॉइंट दिख रहे हैं ना, ये छह पॉइंट जो अभी मैं लास्ट वाला पॉइंट कर रहा हूँ, इसके लिए कम से कम मेरी चार क्लासेस, दो दो घंटे की तीन क्लासेस लगी होगी। ठीक है सर, बात समझ में आ गई। आगे और चल रहा है। कभी कभी क्रॉस रेट आपको निकालना होता है with bid ask, with bid ask. एक एग्जाम्पल और होना चाहिए था जो नहीं, इसमें ना एक एग्जाम्पल और होना चाहिए था जो नहीं है। और मेरे पास शीट है क्या, मेरे पास बुक, एक सेकंड में बुक, वेट, हाँ मैं ये कह रहा था एक एग्जाम्पल और होना चाहिए और वो एग्जाम्पल ये है, होना चाहिए था, मुझे ऐसा लग रहा है एग्जाम्पल नंबर 22। तो सर इसमें क्या है, इसमें भी तो हमें क्या निकालना है, रुपीस पर डॉलर दिया है, डॉलर पर यूरो दे रखा है और यूरो पर पाउंड दे रखा है, और मुझे निकालना है रुपीस पर पाउंड। तो सर आपका वाला रूल्स निकालते लगाते हैं, रुपीस तो ऊपर रुपीस दिया तो सीधा 60 और पाउंड तो नीचे पाउंड दिया है तो सीधा सीधा 60 इंटू वन पॉइंट फोर नहीं कर सकते, क्योंकि समझना यहां जो करेंसी है रुपीस और डॉलर, तो यहां भी या तो रुपीस होना चाहिए तो डॉलर होना चाहिए, पर यहां तो अजीब सी करेंसी दे रखा है, रिलेशनशिप ही नहीं है दोनों के बीच में। बात क्या कहना चाहते हो सुनो, पिछला जो एग्जाम्पल किया, अगर मैं कहता हूं इसको देखो और इसको देखो, भाई यहाँ कॉमन करेंसी कुछ ना कुछ तो दोनों के बीच में कॉमन होना चाहिए था, पाउंड पाउंड है। ये इससे पहले वाला एग्जाम्पल देख लो, इससे पहले वाले एग्जाम्पल में भी देखो ये और ये कॉमन करेंसी क्या है, डॉलर है। इट मीन्स क्रॉस रेट तो तब ऐसा चल जाता जब कॉमन करेंसी होती, पर यहाँ थ्री कोट्स दे रखा है और देखो क्या कॉमन करेंसी है, यहाँ रुपीस पर डॉलर और यहाँ यूरो पर पाउंड है, तो कॉमन करेंसी है नहीं, कैसे हो सकता है? तो फिर इसको कैसे सॉल्व करेंगे, इसको किस तरह से सॉल्व किया जाए? तो सुनोगे बच्चों, हमें क्या चाहिए? हमें रुपए से स्टार्ट करना है और पाउंड पे खत्म करना है। रुपए से स्टार्ट, पाउंड से खत्म। इसको सॉल्व कैसे करेंगे सर? रुपीस पर डॉलर, ऊपर रुपए ही आना चाहिए क्योंकि रुपए, रुपए मैंने ऊपर लिखा, रुपए ढूंढा, रुपए रुपए कहाँ रुपए ये है, तो जैसे कि वैसे लिख दिया रुपीस पर डॉलर। अब यहाँ डॉलर से डॉलर कटना चाहिए तो ऊपर डॉलर लिखना पड़ेगा, तो डॉलर के साथ क्या दिया है सर? यूरो दिया है, तो यूरो नीचे लिख लीजिए। अब यूरो से यूरो कटना चाहिए तो यूरो पर लिखा, तो यूरो के साथ क्या दिया है? पाउंड, पाउंड नीचे लिख। सर ये क्वेश्चन करवाओगे ना? क्वेश्चन में करवाऊंगा, अच्छे से करवाऊंगा। तो अब देखो रुपीस पर डॉलर दिया है कि दिया है सर, तो वन से डिवाइड नहीं करना, सीधा सिक्स टू। डॉलर पर यूरो ये भी दिया है सर, तो सीधा वन पॉइंट टू फाइव। और सर यूरो पर पाउंड ये भी दिया है तो सीधा वन पॉइंट फोर जीरो, और आंसर जो भी है वो आ जाएगा। ठीक है, हाँ बोलिए। हाँ सर, सर एक बात पूछे, भगवान ना करे अगर ऐसा दिया होता तो क्या होता? चलो सोचते हैं। अब बोलो अब क्या होता? फिर से भगवान का नाम लो। रुपए तो ऊपर ही होना चाहिए, कसम खा ली, रुपए ऊपर होना चाहिए। रुपए के साथ क्या है? डॉलर। अब डॉलर ऊपर ही चाहिए, डॉलर से डॉलर, डॉलर के साथ क्या है? यूरो, तो यूरो लिख दो। सर ये तो यूरो पर डॉलर है, पर हम ऊपर डॉलर से डॉलर कटना चाहिए, हम ऊपर डॉलर ही लिखेंगे। ठीक है सर, और यूरो से यूरो डिवाइडेड बाय, अब देखो क्या ये दिया है, दिया है सर सिक्सटी। क्या डॉलर और यूरो दे रखा? नहीं सर, यूरो पर डॉलर लिखा, अब वन से डिवाइड करना पड़ेगा, और ये तो सीधा दे रखा तो ऐसे करना, that's it. ठीक है, लॉजिक, लॉजिक तो छोड़ो लॉजिक, ठीक है, लॉजिक मैं समझा दूं, क्वेश्चन के साथ समझा भी दूंगा लॉजिक, अभी नहीं समझा रहा हूं। ठीक है जी, ठीक है, और लॉजिक काम भी नहीं आने वाला। यहां तक कोई समस्या है क्या? नहीं सर। चले जी आगे। सर एक बात और पूछे, अगर भगवान ना करे ऐसा दिया होता तो, तो भी भैया रुपया ऊपर ही लिखना। अब मैं इसको ढूंढूंगा, नहीं मिलेगा तो इसको मैं वन से डिवाइड कर दूंगा, इसमें क्या सोचने वाली बात। अब आगे चल रहे हैं हम लोग। अब बात हो रही है क्रॉस रेट किसके साथ, बिड और आस्क के साथ कैसे करें। इसमें थोड़ा बहुत लॉजिक भी समझाऊंगा, टाइम लगेगा तो लगेगा क्योंकि इसमें समझना जरूरी है। तो एक एग्जाम्पल से कर रहे हैं, एग्जाम्पल नंबर ट्वेंटी फोर। क्या दिया हुआ है? Rupees per dollar, bid rate, ask rate, dollar per pound, this this, और हमें क्या निकालना है? रुपीस पर पाउंड।
और क्या निकालना, बिड रेट भी निकालना, आस्क रेट। दो तरीके हैं, या तो सोच समझ के हिसाब किताब से करें या तो ट्रिक के साथ करें। पहले मैं ट्रिक के साथ समझा रहा हूं और फिर लॉजिक के साथ भी समझा दूंगा। पहले ट्रिक, हमें क्या निकालना है, बिड रेट। बिड रेट हमें क्या चाहिए, ऊपर रुपीज चाहिए, ठीक है, दो ही कोट है तो समस्या नहीं। रुपीज रुपीज सर ऊपर रुपीज दिया है, वाओ, तो क्या वन से डिवाइड करना ही करना पड़ेगा सर, तो सीधा ये उठाया और इसको यहां लिख दिया, ठीक है जी। नीचे पाउंड चाहिए सर, पाउंड ही नीचे दिया है तो सीधा ये उठाया और इसको लिख दिया, कोई दिक्कत नहीं। और वन से डिवाइड करना नहीं है तो सीधा सीधा आंसर आ गया, ये आ गया बिड रेट। ऐसे ही किसका निकालना है सर, आस्क रेट का, तो सीधा क्या रुपया दिया है आंसर, तो आस्क उठाकर सीधा लिख दिया। क्या पाउंड दिया है, यस, तो आस्क उठाकर सीधा लिख दिया, आंसर आ गया। और लॉजिक के साथ करना तो लॉजिक के साथ भी कर सकते। मान लो मुझे कहाँ जाना है सर, हमें जाना है यूके, और बैंक के पास गए और बैंक ने कहा हाँ जी हमारे पास डॉलर है सर, आप अभी डॉलर खरीद लीजिए और डॉलर लेकर यूके पहुंचिए और यूके में डॉलर दे देना और पाउंड खरीद लेना, आपके लिए क्या समस्या है। तो मैं सोच रहा हूं मुझे पाउंड कितने का पड़ेगा, पड़ेगा मतलब मैं कोशिश कर रहा हूं आस्क रेट निकालने कि मुझे पाउंड कितने का पड़ेगा। हमारे पास कौन सी करेंसी, हम इंडिया के रहने वाले, हमारे पास रुपया है, तो हम डॉलर खरीदेंगे, रेट डॉलर का दिया, बैंक डॉलर बेचेगा, हम डॉलर खरीदेंगे महंगे में खरीदेंगे, या बैंक डॉलर बेचेगा तो महंगे में बेचेगा। अभी हमारे पास कौन सी करेंसी आ गई, डॉलर। डॉलर लेकर कहाँ पहुंचे सर, डॉलर लेकर हम पहुंचेंगे यूके, वहां डॉलर दे देंगे। रेट किसका दिया है, पाउंड। वहां की बैंक डॉलर खरीदेगी ऐसा बोलना गुनाह हो जाएगा। हमें यह देखना पड़ेगा कि रेट किसका दिया है, पाउंड का, तो वहां की बैंक पाउंड क्या करेगी, बेचेगी सर, तो ये वाला रेट आ जाएगा। तो आस्क रेट में इन दोनों को मल्टीप्लाई करके एक सौ छह आ जाएगा। ये हो गया लॉजिक के साथ। सर ट्रिक में भी क्या स्पेशल ट्रिक बताया आप, बिड रेट निकालना तो bid bid multiply, ask rate निकालना तो आस्क आस्क मल्टीप्लाई, इसमें कोई ट्रिक है क्या? आप अपने आप को क्या समझ रहे हो? नहीं बच्चों नहीं, अभी जादू होने वाला है, आगे चले। एग्जाम्पल नंबर 25, सर क्या जादू है वो यहां से समझ में आए।
एग्जाम्पल नंबर 25। अब ठीक से, ठीक से सुनना, ये एग्जाम्पल आपकी जान लेने वाला है, ये एग्जाम्पल जान लेने वाला, ठीक से समझना मेरी बात। रुपीस पर पाउंड दिया है, रुपीस पर डॉलर दिया है और डॉलर पर जो भी मांग रहा हूं हमें फर्क नहीं। ये क्या शब्द है? डॉलर। ढूंढे डॉलर को, बिड रेट निकालने की कोशिश कर रहे हैं सबसे। डॉलर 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 कहाँ है, कहाँ है, कहाँ है? ये मिल गया सर डॉलर पर। सर डॉलर हमको ऊपर चाहिए था पर डॉलर तो नीचे दिया, तो वन से डिवाइड करना पड़ेगा। यस, और जैसे ही वन से डिवाइड करना पड़ेगा आप बिड रेट ना उठाकर आस्क रेट उठा लेना। ठीक, वो जब स्वैप होता है ना तो आस्क बिड बन जाता है। सर क्या बोले, भूल जाओ मैं क्या बोल रहा हूं सर, जब वन से डिवाइड करना पड़ेगा बिड रेट ही निकाल रहा है, पर जब वन से डिवाइड करना पड़ेगा ये रेट ना लेकर ये ले लेना। ठीक है, पाउंड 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 ही दिया है सर, तो सीधा उठाकर ये वाला रेट लिख सकते। अगर वन से डिवाइड करना होता तो ये ना लिखकर ये लिखता। आंसर आ गया 1.26। लॉजिक समझा रहा हूं, लॉजिक भी रुक जाओ भी। ऐसी आस्क की भी बात करते, डॉलर ऊपर चाहिए, ये वाला आस्क मतलब ये वाला लेना चाहिए मुझको, है ना। डॉलर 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 ऊपर चाहिए, डॉलर नीचे दिया, वन से डिवाइड करना पड़ेगा, तो फिर ये वाला ना लेकर इसको वन से डिवाइड कर लूंगा मैं। हे भगवान, मिस्टेक है, ये 71.25। ठीक, मैं बता रहा हूँ ये होगा 71.25। अब मेरा टाइपिस्ट मिस्टेक करता है, 91.25 डिवाइडेड बाय 71.25, 1.2807। ठीक है, ये 71.25 है, मिसप्रिंट है एक्चुअली। ठीक है, बात समझ में आ गई। बात इतनी सी, अगर वन से डिवाइड करना होता तो बिट की जगह आस्क ले लेना और आस्क की जगह बिड ले, बिड ले लेना, बस और कुछ नहीं। तो प्लीज लॉजिक समझाओगे कि चलो लॉजिक समझ, इसको बस ठीक से लिख दे रहा हूँ, ये उन्होंने गलत लिखा है 71.25। चलो यही समझा, यही समझाता हूँ, समझ में जाएगा। मैं आस्क पर फोकस कर रहा हूँ, ठीक है। और ओहो, इसको समझाना थोड़ा सा मुश्किल है, पर फिर भी कोशिश करता हूँ, कोशिश ऐसे कर रहा हूँ। मैं यूएस का रहने वाला हूँ और मुझे यूके जाना है। यहाँ डॉलर चलता है, यहाँ पाउंड चलता है। मैं यहाँ की बैंक गया, मेरे पास क्या है? मेरे पास डॉलर है। पर यहाँ के बैंक बोलते हैं हमारे यहाँ पाउंड नहीं मिलता, हमारे यहाँ रुपया मिलता, हमारे यहाँ रुपया मिलता, रुपया। बताओ हमारे यहाँ की क्या इज्जत है। बोले हमारे यहाँ रुपया मिलता भैया, पाउंड नहीं चलता, आप डॉलर दीजिए रुपया ले जाइए। और जब यूके जाओगे तो वहां भी बैंक होगी, और हमको मालूम है कि वहां भी रुपया चलता होगा, वहां भी रुपया चलता। चलो हिसाब किताब करें। सबसे पहले हम लोग रेट किसका दिया? पाउंड का। जरा सोचते हैं सर, हम लोग बैंक को देंगे डॉलर और बैंक से खरीदेंगे रुपया। रेट किसका? यहाँ, यहाँ की बात कर रहा हूँ, यहाँ सोचो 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 सर, रेट डॉलर का दिया है, मतलब बैंक डॉलर खरीदेगा, ये वाला रेट, यस। अब हमारे पास क्या आ गया सर? हमारे पास अब आ गया यहाँ रुपया आ गया, और फिर हम बैंक को देंगे रुपया और बैंक हमें देगा पाउंड। और रेट किसका दिया? पाउंड का ही दिया है। अगर पाउंड का दिया तो बैंक पाउंड बेचेगा, ये वाला रेट। तो एक तो ये वाला रेट लेना है सर, और एक वन से डिवाइड करके लेना है। कर लो ऐसा, बहुत ही शॉर्टकट में समझा रहा हूँ, ट्रिक से करो, टेंशन करना। ट्रिक से क्या किया हमने? ट्रिक से किया कि अगर वन से डिवाइड की करना तो अपोजिट वाला रेट ले लेना, that's it, ठीक है। और ऐसा नहीं है जहां मुझे मालूम है कि लॉजिक से करवाना है उस क्वेश्चन को मैं प्रॉपर लॉजिक के साथ करवाने वाला हूं। एग्जाम जो क्वेश्चन अभी आएगा ना, अभी तो क्वेश्चन स्टार्ट नहीं हुआ, क्वेश्चन आएगा, मुझे मालूम है आईसीएआई ने ऐसे किया है। याद रखना मैं आईसीएआई के प्रेजेंटेशन से हिलूंगा भी नहीं, मैं वैसे ही करवाऊंगा जैसे इंस्टीट्यूट करवा रहा है। तो आपको तो चिंता की कुछ बात ही नहीं होनी ना, हर चीज मैं सोच समझ के करवा रहा हूं। सर ये वाला भी एग्जाम्पल देखिए कि चलो देख लेते हैं। ये दिया है, सबसे पहले यहां से स्टार्ट करूं, पहले बिड निकालेंगे पाउंड का, bid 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 bid, और पाउंड ऊपर चाहिए, पाउंड नीचे दिया, वन से डिवाइड करना पड़ेगा, वन से डिवाइड करना पड़ेगा तो ये वाला रेट ले लेंगे। जहां वन से डिवाइड करना पड़ेगा मैं अपोजिट वाला रेट ले लेता हूं, ठीक है सर। सर डॉलर नीचे चाहिए, डॉलर नीचे ही दिया है तो सीधा उठाकर ये वाला ले लूंगा, जो जो दिया है फिर तो कोई दिक्कत की बात नहीं। ऐसे किसका कर लोगे? आस्क का कर लोगे, बस खत्म, ठीक है जी। क्या कुछ सोचना पड़ा? नहीं सर, दिमाग ही नहीं चलाना पड़ा, क्या रट्टा मार रहे हैं हम लोग कसम से, अभी टाइम नहीं है। ओहो, बस इसी का इंतजार था, इसी का इंतजार था। तीन कोड दे रखे हैं, dollar rupees rupees pound pound euro, और चाहिए डॉलर और यूरो। ऊपर डॉलर दिया, नीचे दिया, पर कॉमन करेंसी रुपीस नहीं है, मतलब अब हमको एक फ्लो बनाना पड़ेगा। स्टार्ट कहां से करेंगे? डॉलर से। मैं यहां लिख रहा हूं डॉलर डिवाइडेड, डॉलर जैसे ही दिखा डॉलर ऊपर लिखा मैंने। अब देखो डॉलर के साथ क्या है सर? रुपीस है।
रुपीज से रुपीज कटना चाहिए तो ऊपर रुपीज लिख दिया। रुपीज के साथ क्या है सर? यूरो है। यूरो से यूरो कटना चाहिए। यूरो के साथ क्या है सर? पाउंड है। ठीक है, तो ढूंढो डॉलर पर बिड रेट की बात करें, डॉलर पर रुपीज और डॉलर पर रुपीज ही तो है, तो सीधा उठाकर ये लिखेंगे रुपीज पर पाउंड, रुपीज पर यूरो, रुपीज पर सीधा उठाकर ये लिखेंगे। हमें चाहिए यूरो पर पाउंड, दिया है पाउंड पर यूरो, अब वन से डिवाइड करना पड़ेगा और जैसे ही वन से डिवाइड करना पड़ेगा तो ये वाला वन से डिवाइड कर, और कुछ नहीं। ठीक है, ठीक है सर, हो जाएगा, मजा आया सर, मजा। गुड, चलो जी आगे तो स्टार्ट कर रहे हैं क्वेश्चन, और एक बेहतरीन क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर वन नहीं करवाया मैंने, कुछ था नहीं क्वेश्चन नंबर वन में एकदम। क्वेश्चन नंबर टू से स्टार्ट कर रहे हैं, बेसिक्स के ही क्वेश्चन है। फिर हम लोग पॉइंट पॉइंट नंबर वन क्या चल रहा है अभी, बेसिक्स, बेसिक्स के ही क्वेश्चन है। लिखा मिस्टर ममिन एंड इंडियन, इंडियन, ये अच्छा क्वेश्चन है, इसमें दिमाग घूम जाता है लोगों का। और सुनो, ऐसा भी नहीं है कि एमटीपी का एग्जाम में भी आया था जुलाई 2021 में, तो सोच समझ के क्वेश्चन उठाया। बोल रहा है एक इंडियन इन्वेस्टर है, इंडियन, और इन्वेस्ट कर रहा है in a listed bond, US में इन्वेस्ट कर रहा है, इंडियन इन्वेस्टर और यूएस में इन्वेस्ट कर रहा है, तो वहाँ करेंसी कौन सी चलती है, डॉलर चलती है ना सर। और किसमें इन्वेस्ट कर रहा है, बॉन्ड में इन्वेस्ट कर रहा है। और जब बॉन्ड खरीदा था तो कितने में खरीदा था, डॉलर हंड्रेड में। और at the end of year bond का प्राइस क्या हो गया, डॉलर वन जीरो थ्री। और कूपन भी मिला तीन परसेंट, कूपन आपको समझ रहा है डॉलर थ्री, तो टोटल मिलाकर कितना मिला sir, dollar one zero six. One zero three में खरीदा, हंड्रेड में खरीदा था, वन जीरो सिक्स, मतलब सीधी सी बात है हंड्रेड डॉलर लगाओ और वन जीरो सिक्स लेकर आओ, तो बोलो कितने परसेंटेज की कमाई हो रही है, दिख रहा है छह परसेंटेज की। अगर आप यूएस के, अब सोच के देखो, अगर मैं यूएस में ही रहता और अगर मैं बॉन्ड खरीदता यूएस का बॉन्ड, तो मेरा छह परसेंट की कमाई है, कोई शक की बात। लेकिन अगर मैं इंडियन इन्वेस्टर हूँ तो मुझे ये भी तो देखना पड़ेगा, जब मैंने खरीदा था एक डॉलर कितने का था, अस्सी रुपए का था, और अब एक डॉलर कितने का हो गया, एटी टू का हो गया। मन से बोल रहा हूँ, मन से। तो ये भी तो आपको देखना पड़ेगा ना कि यार डॉलर अप्रिशिएट हो रहा है, उसका भी तो इफेक्ट पड़ेगा।
बात समझ नहीं, ये भी तो मेरा फायदा है, जब सौ डॉलर खरीदा तो अस्सी का मिला और अब एक सौ छह तो छह परसेंट ये भी है, पर इस एक सौ छह पे दो रुपए और महँगा भी तो मिलेगा मुझे, ये भी तो आपको देखना पड़ेगा। मोस्ट इंपॉर्टेंट, अगर क्वेश्चन पूछ रहा है यूएस के इन्वेस्टर के लिए बताओ कितने परसेंट की कमाई, छह परसेंट की। इंडियन इन्वेस्टर के लिए, इंडियन इन्वेस्टर के लिए कितने की, ये देखना पड़ेगा कि इसका क्या हाल है। तो क्या बोल रहा है जरा देखते हैं। पॉइंट नंबर वन, अगर डॉलर फ्लैट रहता, फ्लैट रहता मतलब अस्सी अस्सी, खेल खत्म, अस्सी अस्सी मतलब कुछ एप्रिसिएशन हो ही नहीं रहा, डॉलर पहले जितना था तो सीधी सीधी फिर तो छह परसेंट की ही कमाई है, ठीक। लेकिन डॉलर एप्रिशिएट हो रहा है कितने परसेंट से, तीन परसेंट से। डॉलर भी बढ़ गया, डॉलर भी बढ़ गया, तो सर फिर क्या होगा? सर फिर तो छह और तीन नौ, छह और तीन नौ नहीं होता है, छह और तीन नौ नहीं होता हमारे SFM में। बस यही समझाने की कोशिश कर, इसको अच्छे से समझा दूँ क्या? हाँ सर, मान लो अस्सी कहाँ से आया, मन से लिख रहा हूं, इसको मिटा दूँगा बाद। मान लो एक डॉलर अस्सी रुपए का था, ठीक है, और एक डॉलर बढ़ गया, कितने परसेंट से बढ़ गया, तीन परसेंट से बढ़ गया, अस्सी into one point zero three कर सकता हूं, तो सर मतलब हो गया eighty two point four zero. तो सर पैसा कितना लगा था, अस्सी इंटू हंड्रेड, आठ हजार रुपया लगा था, हो गया एक सौ छः into eighty two point four zero, तो सर ये हो गए eight seven three four point four zero. तो उस हिसाब से देखो कितने परसेंटेज की कमाई लगाया था, आठ हजार हो गया इतना। परसेंटेज बोलो तो परसेंटेज निकालना तो हमको आता है, eight seven three point four zero minus eight thousand divided by eight thousand into hundred, तो टोटल मिलाकर nine point one eight percent की कमाई हो, टोटल मिलाकर nine point one eight percent की कमाई हो। इस nine point one eight eight में ये जो छह परसेंट है ये भी कंसीडर हो गया, ऑटोमेटिक हो गया ना यार, ऑटोमेटिक हो गया। और ये डॉलर एप्रिशिएट हुआ ये भी कंसीडर हो गया, लेकिन आपके मन में आएगा कि ये लाया किधर से अस्सी वस्सी, जरूरत ही नहीं है। सुनो कितने की कमाई हो रही है सर, एक सौ छह डॉलर की, मतलब सीधा बोल रहा हूं वन पॉइंट जीरो सिक्स, सीधी सी बात। पर डॉलर का एप्रिसिएशन नहीं ले, एक रुपया एक डॉलर लगाकर one point zero six dollar आ रहा है। एक डॉलर बोल दूं, एक डॉलर तो ले सकता हूं, एक डॉलर लगाकर आ रहा है वन पॉइंट जीरो सिक्स।
और उस पे भी एप्रिसिएशन हो रहा है तीन परसेंट का, वन पॉइंट जीरो थ्री। जो बढ़ेगा वो सिर्फ इंटरेस्ट नहीं बढ़ेगा। आप कह रहे हो सिर्फ छह डॉलर जो है वो महंगे में बिकेगा, बिकेगा तो एक सौ छह डॉलर महंगे में बिकेगा ना, आप ये क्यों भूल गए? तो वो अप्रिशिएट हो गया, उससे भी फायदा वन पॉइंट जीरो थ्री। उसमें से एक डॉलर मैं माइनस कर देता हूं और मुझे परसेंटेज में चाहिए तो मैं क्या कर दूंगा, इंटू हंड्रेड। आंसर निकालो, उतना ही आएगा nine point one eight. One point zero six into one point zero three minus one into hundred, answer उतना ही आएगा नाइन पॉइंट वन एट। हमें करना ऐसे, ठीक है सर, मल्टीप्लाई करना है, सीधी सी बात है, मल्टीप्लाई करना है जैसे हम रियल और नॉमिनल में किया करेंगे आगे जब इंटरनेशनल फिशर इफेक्ट पढ़ेंगे। ठीक है, हो गया फिर तो। मैं समझाने के लिए लिखा था, अगर यूएस डॉलर फ्लैट है तो छः परसेंट की कमाई, अगर डॉलर अप्रिशिएट हो रहा है तो वन पॉइंट जीरो थ्री से मल्टीप्लाई कर देना, अगर डॉलर डेप्रिशिएट हो रहा है तो पॉइंट नाइन सेवन से मल्टीप्लाई कर देना, अगर रुपया अप्रिशिएट हो रहा है, ये इस पॉइंट से मैं इतना दुखी था जब ये एग्जाम में आया था कि मैंने अपना कॉन्सेप्ट ही बदल दिया। अगर रुपया अप्रिशिएट हो रहा है पांच परसेंट से, इसका मतलब डॉलर डेप्रिशिएट हो रहा है, इंटू पॉइंट नाइन, क्योंकि डॉलर का रेट दिया है, तो आंसर आ जाएगा इतना। ठीक, ठीक है सर, तो क्वेश्चन नंबर टू खत्म। वाह, पहला क्वेश्चन हुआ इतने, एक घंटे में एक क्वेश्चन करवाओगे तो हद हो नहीं हो गई, मतलब फिफ्टी थ्री मिनट्स की क्लास हो गई और एक ही क्वेश्चन किया, आप ही ने बोला स्लो करवाने के लिए। ठीक है, मजाक कर रहा हूँ, कॉन्सेप्ट समझना जरूरी था। ठीक, ये है आई सी ए आई का फेवरेट क्वेश्चन जो स्टडी मैट में भी है, पीएम में भी, एग्जाम में भी आया है, नवंबर दो हज़ार ग्यारह में एग्जाम में आया हुआ। क्या है जरा देखते हैं। क्रॉस रेट है, बोल रहा है ऑन अट्ठाईस जनवरी दो हज़ार तेरह importer customer request bank to remit Singapore dollar twenty five lakhs under an irrevocable letter of credit. Sir है क्या चक्कर, क्या है चक्कर? ये है, कौन सी डेट है? अट्ठाईस जनवरी दो हज़ार तेरह को, अट्ठाईस जनवरी एक कस्टमर आया, उसने इंपोर्ट किया होगा, वो बोलता मुझे सिंगापुर डॉलर चाहिए। सिंगापुर डॉलर, सिंगापुर डॉलर बड़ी मुश्किल से किसी बैंक में मिलता होगा, डॉलर मिल जाएगा पर सिंगापुर डॉलर। हमने कहा ठीक है, कस्टमर आया और हमसे क्या मांग रहा है? Singapore dollar. कितना सिंगापुर डॉलर? पच्चीस lakh. However, due to unavoidable factor, bank could effect the remittance only fourth Feb. तो इंटरबैंक रेट्स दे रखा है। इंटरबैंक, इंटरबैंक रेट्स कहाँ काम आएगा? मार्जिन में काम।
अब बैंक बोलते हैं भाई 28 तारीख को तो है ही नहीं हमारे पास, आपको जो मिलेगा ना 28 तारीख को स्ट्राइक हो सकती है बैंक में, कुछ भी हो सकता है, पता नहीं, अनअवॉइडेबल रीजन है। तो जो मैं आपको डिलीवरी, जो मैं आपको बेचने जा रहा था 28 को चाहिए, पर 28 को तो हम वैसे भी नहीं दे पाएंगे, तो वो फोर्थ फेब को दे बेच रहे हैं। मतलब क्या यहाँ सिंगापुर डॉलर उसको खरीदना था, यहाँ इस डेट में खरीदना पड़ रहा है इस डेट। हो सकता है कि सिंगापुर डॉलर महंगा हो जाए, कौन जिम्मेदार है उसके लिए? बैंक जिम्मेदार नहीं, आप खुद हैं भाई। बैंक में तो स्ट्राइक, क्या करोगे, आप खुद जिम्मेदार हो। तो क्या उसकी वजह से कस्टमर को लॉस हो सकता? पक्का हो सकता, अगर सिंगापुर डॉलर महंगा हो गया तो। ऐसा नहीं है कि लॉस हो सकता, प्रॉफिट भी हो सकता है अगर सिंगापुर डॉलर सस्ता हो। हाँ, मार्जिन, ये इंटर बैंक है तो मार्जिन अलग जुड़ेगा। How much does the customer stand gain और लॉस है? Loss, loss due to the delay. Delay की वजह से कस्टमर को गेन हो रहा है कि लॉस हो रहा है, आपको ये बताना। पहला क्वेश्चन ये है कि आप कहाँ के रहने वाले हो, करेंसी देखो, डॉलर दे रखा है, pound one is equal to दे रखा पाउंड, मतलब आपके पास करेंसी रुपीस है, डॉलर है, सिंगापुर डॉलर है, पाउंड है। इसमें कोई शक नहीं कि आप सिंगापुर के रहने वाले तो नहीं हो, तो सिंगापुर को कैंसिल करते हैं। तो क्या आप इंडिया के रहने वाले हो, या आप यूएस के रहने वाले हो, या आप यूके के रहने वाले हो? कहीं भी कुछ नहीं पता। हम हमेशा क्या एज्यूम करेंगे, जो दिल बोल रहा है। दिल क्या बोल रहा है? इंडिया, इंडिया, चलो हम इंडिया के रहने वाले। तो हमको क्या खरीदना है? हमें खरीदना है सर सिंगापुर डॉलर, हमें खरीदना है सर सिंगापुर डॉलर। कितने रुपए में? तो मतलब हमें एक रेट क्या निकालना, हमें रेट निकालना है रुपीस पर सिंगापुर डॉलर, कि एक सिंगापुर डॉलर कितने का पड़ेगा। ठीक है, हाँ बोलो। हाँ सर, कुछ बच्चों का यहाँ ही आया था कि सर हम ऐसे भी तो निकाल सकते हैं, सिंगापुर डॉलर पर रुपीस, ऐसे ऐसे भी निकाल सकते हो, एक ही आंसर आएगा। गेन और लॉस में तो क्या फर्क पड़ा, आप रेट जैसे चाहो वैसे निकाल लो, पर इंस्टीट्यूट ने ऐसे ही निकाला और डायरेक्ट कोट ही निकालना चाहिए कि एक सिंगापुर डॉलर कितने का पड़ेगा। इस क्वेश्चन को मैं दो तरीके से करवा सकता हूँ, इस डेट का बिड आस्क निकालूं और आस्क रेट ले लूं, इस डेट का भी बिड आस्क निकालूं और आस्क रेट ले लूं, बात खत्म। पर ऐसे नहीं होगा सर, इसको करेंगे कैसे, इस किस तरह से होगा? अब, अब यहां सोचना, मैं लॉजिक के साथ समझा रहा हूं, याद रखना मैं लॉजिक के साथ समझाऊंगा इस क्वेश्चन। मैं ऐसे भी आपको जब समझ में ना आए ना तो बिड आस्क इसका भी निकालो, बिड आस्क इसका भी निकाल लो, रेट हमको आस्क लेना है, रेट हमको आस्क लेना है और आस्क रेट को सीधा सीधा कर लेंगे। पर फिर भी सोचना पड़ेगा, सोचते थोड़ा सा।
सर हम इंडिया के रहने वाले हैं, बिल्कुल, और हमारे पास करेंसी कौन सी सर? रुपया ही तो होगा ना भाई, ठीक है सर, रुपया है हमारे पास। तो सर सबसे पहला काम हम करें, बोलो कहाँ क्या करोगे? हम डॉलर खरीदेंगे, रेट डॉलर का ही दिया है, तो ठीक से लिख लेना, अगर समझ में ना आए तो मैं लिख देता हूँ। रुपीस पर डॉलर, डॉलर पर पाउंड और सिंगापुर डॉलर पर पाउंड, ठीक है। मतलब सर बैंक डॉलर बेचेगा, मतलब हम डॉलर खरीदेंगे ना तो महंगे में खरीदेंगे, हाँ ठीक है ऐसे कर लो, ये वाला रेट। अब आपके पास करेंसी कौन सी आ गई सर? सर मैं हूँ कस्टमर और मेरे पास डॉलर आ गया, बिल्कुल। तो सर अब हम पाउंड खरीदेंगे, मतलब बैंक पाउंड बेचेगा तो महंगे में बेचेगा, या हम पाउंड खरीदेंगे तो, तो जिस एंगल से सोचना है सोच लो। अब आपके पास करेंसी कौन सी सर? अब हमारे पास पाउंड आ गए, ठीक है, और पाउंड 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 पाउंड, तो सर बैंक अब हमको सिंगापुर डॉलर देगा, पर रेट किसका दिया? पाउंड का, तो बैंक पाउंड खरीदेगा हमसे। सर मार्जिन मैं फिर से बोल रहा हूं, यहां जो काम हो रहा है समझाऊंगा, वो भी समझाऊंगा, ठीक है। पहले रेट तो निकाले फिर बात करेंगे। तो सर एक रेट लेना है ये वाला, मतलब एक रेट लेना है रुपीस पर डॉलर, फिर ये कितना आया 45.90, फिर पाउंड सेट क्या हुआ डॉलर पर पाउंड कितना 1.7850, और उसके बाद सिंगापुर डॉलर पर पाउंड 3.157। और हमें निकालना रुपीस पर सिंगापुर डॉलर। तो स्टार्ट कहाँ से करना है? रुपीस से। ऊपर तो रुपीस ही आएगा, कसम खा लिए रुपीस, और यहाँ कोटेशन है डॉलर, डॉलर से डॉलर कटना चाहिए, डॉलर ऊपर तो डॉलर के साथ क्या आ जाएगा पाउंड, पाउंड से पाउंड कटना चाहिए, पाउंड, तो पाउंड के नीचे क्या आ जाएगा सिंगापुर डॉलर। कोई दिक्कत नहीं। देखो एक बार, रुपीस पर डॉलर, रुपीस पर डॉलर दिया है सीधा 45.90, डॉलर पर पाउंड, डॉलर पर पाउंड ये भी दिया है 1.7850, डॉलर पर सिंगा पाउंड पर सिंगापुर डॉलर, और यहाँ से अपोजिट दे रखा है तो 1.1 डिवाइडेड बाय 3.157। कोई दिक्कत? सीधा तो था, जो भी रेट निकलेगा फिर सोचेंगे क्या करना है।
सुनो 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 बच्चों सुनो, कुछ बच्चे एक्स्ट्रा दिमाग चला लेते, उन्होंने एक्स्ट्रा दिमाग कैसे चलाया सुनो। उन्होंने कहा सर ने तो बताया है कि वन से डिवाइड करना है तो अपोजिट वाला रेट लेना है, और यहाँ तो वन से ही डिवाइड करना है, तो इसका मतलब जो रेट लिखे वो नहीं लेना है। अब ऐसा मत कर देना भाई, क्योंकि दिमाग चलाया है यहाँ। जब बिड आस्क दोनों अगर हमको हमको दिमाग चलाना नहीं होता ना तो वन से डिवाइड करते तो ऑटोमेटिक यही वाला रेट आ जाता। एक बार अगर आपने सोच समझ के रेट डिसाइड कर लिया तो फिर आपको बिड आस्क का झंझट नहीं लेना कि बिड हमें तो एक ही रेट निकालना, ये जो निकलेगा ये कौन सा रेट निकला, ये तो आस्क ही रेट निकल गया। लेकिन जहाँ आप दोनों रेट को एक साथ लिखते और बिना सोचे समझे काम करते वन, तो फिर ऑटोमेटिक जब ये वाला रेट आ जाता है, क्योंकि यहाँ देखो ना ये सीधा सीधा दिया और ये उल्टा दिया, इसलिए तो वन से डिवाइड करना पड़ा, इसलिए तो ये वाला लिया हमने। मेरी बात समझो बच्चों, अगर आपने सोच समझ कर लिख लिया है ना ये सब चीजें, तो वन से डिवाइड करने पे यहाँ से भटक मत जाना, यहाँ चले गए, इधर जाना ही मत, फिर तो सीधा सीधा कर लेना, ठीक है। और आंसर आ गया, और आंसर आ गया होगा, ये, ये आया था twenty five point nine eight nine four two eight, ठीक। और कौन सी, कौन सा रेट निकला एक्चुअली, ये आस्क रेट ही निकला, आस्क रेट। अब क्योंकि ये इंटरबैंक रेट है तो बैंक बेचेगा तो और महँगे में बेचेगा, और हमने प्लस कर दिया मार्जिन, और मार्जिन दिया हुआ है point one two five percent, margin plus कर दिया, और प्लस करने के बाद आंसर आ गया twenty five point nine. It means अगर मैं 28 तारीख को सिंगापुर डॉलर खरीदता तो मुझे पड़ता twenty five point nine eight zero six. कोई दिक्कत? आगे बच्चों का डाउट ले लो। हाँ सर ले लीजिए। अब बच्चों का क्या डाउट आ रहा सुनो। बच्चों का कहना है सर इसमें, इसमें अलग मार्जिन प्लस करते, इसमें अलग मार्जिन प्लस करते, इसमें अलग मार्जिन, अलग अलग मार्जिन करते, तो हम बार बार बैंक जा रहे हैं ना। अरे भाई साहब आप बार बार बैंक नहीं जा रहे हो, ये बैंक आपको सिंगापुर डॉलर बेच दी है तो वो खुद को कवर कहाँ से करेगी, कहीं से सिंगापुर डॉलर खरीद के आपको बेच रही है। It means यहाँ बैंक का आपस में लेन देन चल रहा, आप उस पर फोकस मत करो। बैंक का आपस में लेन देन चल रहा तो उस पर मार्जिन ऐड नहीं होगा, और आपस में लेन देन चल के एक रेट निकला और उस रेट निकला ये वाला twenty five point nine four eight, और बैंक आपको उसमें मार्जिन प्लस करके बेच रही है। तो वो जो जिन लोगों से आपने डील किया वो आपने नहीं किया, आप जिससे कॉन्ट्रैक्ट उस बैंक ने किया होगा, ठीक है। तो सर फिर वहाँ कस्टमर के एंगल से, क्योंकि बैंक वहाँ कस्टमर बन गई थी, खैर इतना तो आप नहीं सोचोगे भैया, मार्जिन लास्ट में प्लस कर देना, ठीक है।
ऐसे फोर्थ फेब रेट निकला मार्जिन ये, तो जो सिंगापुर डॉलर मुझे 25.9806 का पड़ना था वो 26.0719 का पड़ा, तो उस हिसाब से मुझे यार लॉस हो गया। और कितने का लॉस हो गया, 228250। एक क्वेश्चन आया था बच्चों का कि सर ये डिजिट कितना लेना है पॉइंट के बाद, 4 की 3 की 2, 4 ले लो, फॉरेक्स में 4 ले लिया करो, टेंशन नहीं करो, फॉरेक्स में 4 ले लिया करो सर, पर किसी क्वेश्चन में इंस्टीट्यूट ने तो 2 ही लिया, मुझे मतलब नहीं है भाई, फॉरेक्स में 4 ले लो, टेंशन खत्म। कभी कभी तो मैंने भी इधर 2 लिया है, आप 4 ले लीजिए। चले आगे, अब हमारा स्टार्ट हो रहा है चैप्टर। हाँ जी, अब स्टार्ट हो रहा है चैप्टर। चलो जी, तो पॉइंट नंबर 2 और point number 2 spot market arbitrage. Basic खत्म हुआ, spot market arbitrage. Spot market arbitrage है क्या सर? आर्बिट्रेज क्या है ये समझाने की जरूरत नहीं है, डेरिवेटिव पढ़ चुके हो। मेरा ये क्वेश्चन है कि डॉलर कहाँ से खरीदा जाता है अगर आपको डॉलर की जरूरत पड़ती है तो? सर बैंक से, ठीक है। क्या अलग-अलग बैंक में डॉलर का रेट अलग-अलग हो सकता है? बैंक ए और बैंक बी, यहाँ डॉलर का रेट चल रहा है 82.75 और दूसरी बैंक में चल रहा है 82.85। हो सकता है, हो सकता है, हो सकता है भाई। बैंक क्या है? बैंक कुछ नहीं, दुकान ही तो है, दुकान में तो सामान का रेट अलग-अलग हो सकता है। यस, तो अगर इससे फायदा कमाना है तो सर एक बैंक से खरीदेंगे जहाँ सस्ता मिल रहा है डॉलर, जहाँ सस्ता बिक रहा है वहाँ से खरीद लेंगे, और जहाँ महँगा बिक रहा है वहाँ बेच देंगे, that's it, खत्म, और हम प्रॉफिट कमा लेंगे। क्यों बेकार में यार डॉलर खरीद, यही काम करते जाएँगे। और आर्बिट्रेज कैसे खत्म होता? खुद आर्बिट्रेजर खत्म करता है। यहाँ डॉलर का डिमांड बढ़ेगा और बढ़ेगा तो डॉलर का डिमांड बढ़ेगा तो यहाँ एट फाइव हो, हो ही जाएगा। तो यही बात यहाँ मुझे समझाना, arbitrage means risk free profit, ठीक है, ये तो समझ में आता है हम लोगों को। हमें डॉलर खरीदना है जहाँ ये सस्ते रेट में बिक रहा है और वहाँ बेच देना जहाँ महँगे में बिक रहा है। इंडिया और यूएस ले लिया, आप एक बैंक दो बैंक भी ले सकते हो, इंडिया यूएस। इंडिया में डॉलर का रेट है 70 रुपए, यूएस में 72, तो आप इंडिया से खरीदोगे यूएस में बेचोगे, एक डॉलर पे आपको कितने का फायदा हो जाएगा? 2 रुपए का फायदा हो जाएगा। ठीक है, चल रहा है आगे। इस पे पहले एक आध एग्जांपल करें तो बात समझ में आए। बिड आस्क तो समझते हो, अब यहाँ थोड़ा सोच समझ के काम करना पड़ेगा। अगर हम इंडिया से डॉलर खरीदते हैं तो 60.75 और यूएस में बेच देते, मतलब दूसरे बैंक डॉलर खरीदेगी 60.90 में, तो सर 15 पैसे का फायदा। इधर तो वैसे ही महँगा है तो सवाल ही पैदा नहीं होता। बात समझ, आर्बिट्रेज ऐसे ही पूछेगा तो मतलब बाई डॉलर फ्रॉम इंडिया इतने में, सेल डॉलर इन यूएस इतने में, तो आंसर आ जाएगा डॉलर रुपया पॉइंट वन फाइव पर एक डॉलर पे 15 पैसे का फायदा। क्वेश्चन नंबर 6 जो है वो समझने की कोशिश करते हैं। क्वेश्चन नंबर 6 पे आ जाइए। क्वेश्चन नंबर 6 अच्छा क्वेश्चन है समझने के लिए, कॉन्सेप्ट बनाने के लिए, तो क्वेश्चन नंबर 6 ले लेते हैं। देखा, on the same date the DM spot rate was quoted 0.40 dollar in New York. DM का रेट दे रखा है न्यूयॉर्क में, डॉलर पर डीएम यही दे रखा है 0.40। प्राइस ऑफ पाउंड कितना, पाउंड का प्राइस दे रखा है, कहाँ दे रखा है, ये भी न्यूयॉर्क में दे रखा है, जहाँ भी दे रखा है, हमें क्या करना, मतलब सर डॉलर पर पाउंड कितना 1.80। What would you expect the price of pound, pound का प्राइस बताना है, कहाँ का, जर्मनी का, मतलब पूछ क्या रहा है, पाउंड तो आगे ऊपर क्या आएगा सर, जर्मनी में पाउंड का प्राइस बताना, मतलब जर्मनी की करेंसी आएगी, तो जर्मनी की करेंसी कौन सी है सर नहीं मालूम, पर कॉमन सेंस तो लगा सकते हो, भूल जाओ करेंसी, कॉमन सेंस तो लगाओ सर। कॉमन सेंस लगाना है तो डॉलर पर पाउंड तो पूछ नहीं रहा होगा, तो बचा क्या, डीएम पर पाउंड ही तो पूछ रहा होगा। यस, डीएम पर पाउंड। पता कैसे लगा, प्राइस ऑफ पाउंड बोला है तो प्राइस बताना है पाउंड का डीएम में। तो सिंपल सी बात है, क्या क्रॉस रेट है, यस, और क्रॉस रेट तो हमको पता है, हमें ऊपर क्या चाहिए डीएम, डीएम नीचे दिया तो 1 से डिवाइड करना पड़ेगा, पाउंड चाहिए नीचे, नीचे पाउंड ही दिया तो सीधा लिखना पड़ेगा, तो आंसर क्या जाएगा डीएम 4.50। पाउंड का प्राइस है और कहाँ है ये, जर्मनी में। जर्मनी में है मतलब जर्मनी में होना चाहिए। न्यूयॉर्क के रेट को देखते हुए, न्यूयॉर्क के रेट को बेस रखकर ये रेट जर्मनी में ये होना चाहिए। एक्चुअल में ये रेट निकला कहाँ का है सर, ये रेट जो निकला ये न्यूयॉर्क का निकला है। एक्चुअल में ये रेट जो निकला ना 4.50 वो एनवाई का निकला, एनवाई का, न्यूयॉर्क का। और यही रेट कहाँ होना चाहिए, जर्मनी में होना चाहिए।
पॉइंट नंबर टू क्या बोल रहा है, इफ द पाउंड, अगर पाउंड का रेट फ्रैंकफर्ट में इतना होता तो बताइए प्रॉफिट कैसे कमाते? सर पाउंड खरीदते कितने में? 4.40 में, और बेच देते 4.50 में। बिल्कुल सही। कहां से खरीदते भाई? सर हम खरीदते यहां से, फ्रैंकफर्ट से, और बेचते कहां? जर्मनी में तो बोल देना सर, बेचते यहां न्यूयॉर्क में, और आंसर आ जाता। यस, दैट्स इट। चले आगे। अच्छा क्वेश्चन है पक्का, इसके तो मैंने सेलेक्टेड ही क्वेश्चन उठाया। ट्रायंगुलर आर्बिट्रेज, ट्रायंगुलर आर्बिट्रेज क्या होता है? तीन जगह की तीन देशों की करेंसी दी होती है और बताता है कि आपके पास ये है तो आप बताओ आर्बिट्रेज कैसे है। हालांकि ट्रायंगुलर आर्बिट्रेज नाम ऐसे पड़ा कि ऐसा ट्रायंगुलर ट्रायंगुलर बना लेते हैं और क्लॉकवाइज और एंटी क्लॉकवाइज घुमाते हैं, पर हमें मुश्किल लैंग्वेज यूज नहीं करनी है, मुश्किल लैंग्वेज से दिक्कत होती है। तो मैं क्लॉक, एंटी क्लॉक और ये सब कुछ नहीं करवा रहा हूँ, मैं सिर्फ पढ़ रहा हूँ कि लिखा क्या। Following are the spot rates quoted in three different market. अच्छा, ये इसको बोला जाता है आईएसओ कोड। जनरली इसका मीनिंग क्या होता है? जनरली, जनरली इसका मतलब होता है वन यूनिट, इसको बेस करेंसी बोलते हैं, डॉलर वन। और इसमें भी वही है, मतलब ये, ये जो दे रखा है ना यूएसडी आईएनआर, जनरली सिंबल में दिया होता ना, तो सिंबल में ये ऐसे दिया रहता रुपीस पर डॉलर, पर इस तरह से कोड में दिया रहता तो जनरली डॉलर इधर लिखा जाता। बात समझ रहे हो मैं क्या कहना चाहता हूँ? यस। इसको अगर मैं अच्छे से लिखूं तो इसको ऐसे लिख सकता हूँ, रुपीस पर डॉलर। अब यहाँ ये वन यूनिट है तो sir rupees per pound, rupees per pound, और अब ये क्या हो जाएगा sir, dollar per pound, dollar per pound, rupees dollar और पाउंड के बीच का दिया हुआ है। आपके पास है, आप एक आर्बिट्रेजर और आपके पास है डॉलर सौ लाख, आपके पास करेंसी कौन सी है? डॉलर सौ lakh. Assume that there are no transaction cost, explain whether there is any arbitrage gain possible from the quoted spot exchange rate. Study mat का क्वेश्चन और प्रैक्टिस मैनुअल का क्वेश्चन। सर वो क्या कहना चाहता, वो कहना चाहता खूब घूमो, दुनिया घूम लो। कैसे सर? बता रहा। आपके पास करेंसी कौन सी है? सबसे पहले ये बोलो आपके पास करेंसी कौन सी है, जेब में क्या पड़ा? डॉलर। तो बोले डॉलर लेकर जाओ, कहां पहुंचो? बोले मुंबई। पहले मुंबई जाइए और डॉलर देकर बदले में रुपया ले लीजिए। आ गया रुपया। रुपया लेके कहां पहुंच जाओ?
लंदन, और वहां से क्या खरीद लो, पाउंड, क्योंकि आपके पास रुपया। अब आपके पास कौन है, कौन सी करेंसी है, पाउंड्स। पाउंड्स लेके कहां पहुंचो, न्यूयॉर्क, और वापस वहां से क्या खरीद लो, डॉलर। अगर मैं डॉलर लगा रहा हूं 100 लाख और आ गया उससे ज्यादा तो गेन है, पक्का गेन है, क्योंकि ये रेट तो पता है आपको। सर सुनो, फ्री में आओगे जाओगे क्या, आने जाने का खर्चा और इस पे जो, अ, पैसा घुमाओगे इस पे भी तो खर्चा होगा। लिखा assume that there are no transaction cost, ठीक है, ठीक है सर। तो सर सबसे पहले आप कह रहे हो कि आप डॉलर से रुपया में कन्वर्ट करो, यस आपके पास डॉलर है ना, तो स्टार्ट करेंगे डॉलर, डॉलर से रुपीस, रुपीस से पाउंड और पाउंड से वापस डॉलर। याद रखना डॉलर से ही स्टार्ट करना है, डॉलर पे ही खत्म करना, जो हमें दिया है उसी से स्टार्ट होगा, उसी पे खत्म होगा। सर मतलब 100 लाख लगा रहा है तो उससे ज्यादा आएगा, उससे ज्यादा आना चाहिए, अगर नहीं आया तो फिर दूसरा भी तो ऑप्शन है, हम डॉलर यहां से भी तो स्टार्ट कर सकते हैं। मतलब दूसरा अल्टरनेटिव क्या है, डॉलर से पाउंड, डॉलर से पाउंड, पाउंड कहां दिया ये, पाउंड से रुपीस और रुपीस से वापस डॉलर। ये दो अल्टरनेटिव है। आपको कैसे करना है आप देख ले, किसी एक रूट से गेन आएगा, या तो इस रूट से गेन आ जाएगा। आप इसे प्लीज क्लॉकवाइज और एंटी क्लॉकवाइज ना करें, अगर आता है तो बहुत अच्छी बात है। तो सर रूट कौन सा, एक रूट हो गया ये, दूसरा हो गया ये, तो इसमें जाए कि इसमें जाए, ये कैसे पता लगा सकते, लगा सकते हैं, लगा सकते हैं, और मैंने लगवाया है पता। मेरे एग्जाम हो रहे जो मेरे बच्चे उनको मालूम है कि मैं रूट पता कर लेता था क्रॉस रेट से, पर अब मुझे नहीं पता करना है। आईसीएआई ऐसा कुछ भी क्लू नहीं करता, वो सीधा आंसर लिखता, तो हम भी ऐसे ही करेंगे ना। रूट पता करने में क्रॉस रेट की जरूरत पड़ती है, और क्रॉस रेट आपको आता नहीं है तो मुझे बड़ी दिक्कत हो जाएगी, या क्रॉस रेट गलत निकाल लिया तो भी दिक्कत है। तो सर कुछ नहीं करना है, कैलकुलेटर उठाओ और भगवान का नाम लो। इस रूट से गेन आएगा तो या तो इस रूट से गेन आएगा, और जिससे गेन आ जाएगा वैसे हम ब-, बना लेंगे और कुछ नहीं करेंगे। It means पहले कैलकुलेटर से चेक करूंगा। इतना आसान क्वेश्चन है कि कैलकुलेटर में ही हो जाएगा, सीधी सी बात है। और एक बार फायदा निकल गया तो बस उसी को यहां लिख लें। सर अगर इससे लॉस आया तो इसको दिखाना जरूरी है क्या? बिल्कुल जरूरी नहीं है, छोड़ दो उसको। इससे लॉस आया तो फिर कैलकुलेटर वापस रख दो, फिर तो इससे गेन आएगा ही आएगा। और अगर इससे गेन आया तो इससे लॉस आने वाला इधर दिखा। It means आपको कैलकुलेटर में सिर्फ एक बार करना बस। लॉस आया, पहली बार लॉस आया तो फिर कैलकुलेटर रख दीजिए और क्वेश्चन बनाना स्टार्ट कीजिए, क्योंकि इसी से गेन आने वाला है। ठीक है।
स्टार्ट करें, यहाँ से स्टार्ट करता हूँ, भगवान का नाम लेता हूँ, गेन आ जाए, और नहीं भी आए तो हमको मालूम है क्या करना। हमारे पास क्या है, सौ लाख डॉलर, सौ लाख, सौ लाख लिखने में टाइम लग रहा है, एक लाख लिख लेता हूँ, ठीक है, लिखने में थोड़ा सा टाइम लग रहा है, एक लाख। तो सर पहले डॉलर देके रुपया, तो मल्टीप्लाई डॉलर है और डॉलर का ही रेट दिया है, तो सर एक lakh into forty eight point three zero, sir अड़तालीस lakh, forty eight lakh thirty thousand आ गया हमारे पास, ठीक है। अब हमें क्या करना, पाउंड खरीदना, पाउंड का रेट दिया और मेरे पास तो रुपीस है तो डिवाइड होगा, डिवाइड seventy seven point five two, तो ये आ गया। ये क्या आ गया मेरे पास, पाउंड आ गया सर, पाउंड। अब पाउंड से डॉलर, रेट पाउंड का दिया तो मल्टीप्लाई होगा one point six two three one. तो अब आ गया डॉलर एक लाख लगाया था पर आ गया one zero one one two nine, मतलब, मतलब कुछ सोचने वाली बात नहीं है, यही गेन हो, इसी रूट से गेन निकल गया आपका। तो बस भगवान का नाम ले और करे। सबसे पहले लिखना पड़ेगा, CA Final में बच्चों को नंबर कम आते उसकी एक वजह वो लिखते नहीं है, बस यही समस्या। चलो सर तो काम करते, प्रोसेस पहले क्या करें सर, पहले डॉलर बेचेंगे कहाँ, मुंबई में। मुंबई में हमारे पास डॉलर था, बेच देंगे, बेचने से हमारे पास आ गया सर ये पैसा, रुपया आ गया। अब रुपया, अब लंदन से क्या खरीद लेंगे, पाउंड, तो नो डाउट डिवाइड होगा तो ये आ गया। और पाउंड को बेच देंगे न्यूयॉर्क में तो मल्टीप्लाई होगा, ये आ गया। और लगाया था कितना, यहाँ लिख लेना, लगाया था सौ लाख, आर्बिट्रेज गेन कितना आ गया, आर्बिट्रेज गेन आ गया, that's it, और कुछ नहीं करना, ठीक है। हालाँकि मैंने आपको बहुत रिसर्च करवाया होगा इस कॉन्सेप्ट पे, बच्चे बोल रहे होंगे सर यार ये आपने तो बहुत रिसर्च करवाया, आपने रूट पता किया उसके बाद, जरूरत नहीं है, हम कैलकुलेटर से रूट पता कर लेंगे, ठीक है सर। अब ऐसे ही और एक क्वेश्चन बना लेना, आर्बिट्रेज, ट्रायंगुलर आर्बिट्रेज बच्चों वाला काम है, कुछ है ही नहीं उसमें, पर ये वाला क्वेश्चन मुझे अच्छा लगा इसलिए मैंने ये डाल दिया। इसमें थोड़ा सा हिंट दे रहा हूं, आगे चलते। Following are the spot exchange rate quoted at three different forex market. Sir dollar INR मतलब, मतलब रुपीस पर डॉलर, सोचने वाली बात नहीं है। और उसके बाद जीबीपी आईएनआर रुपीस पर पाउंड, वही वाला तो क्वेश्चन है सर ये। और सर डॉलर पर पाउंड, वही वाला क्वेश्चन है पूरा। आपके पास डॉलर है, बस इसमें एक ये जो रेट दे रखा है ये इंटरबैंक है, और इसमें exchange margin point one two five percent manage करना है, ठीक है। तो आपको जाना कहाँ है, डॉलर से किस पर जाना है, तो यहाँ देखो, यहाँ क्या गया, डॉलर से किस पे चला गया, डॉलर से पाउंड। एक ये पाउंड, यहाँ से डॉलर से पाउंड पे जा सकते हैं ना, मतलब पहला आपके पास करेंसी कौन सी है, डॉलर, एक रूट तो ये हो गया।
डॉलर से रुपीस, रुपीस से पाउंड, पाउंड से डॉलर। दूसरा रूट डॉलर से पाउंड, पाउंड से रुपीस और रुपीस से वापस डॉलर। ठीक है, अब हो सकता पहले रूट से कैलकुलेटर से देखा होगा आंसर नहीं आ रहा, मैं दूसरे रूट की बात कर रहा हूं कि कैसे काम होगा। डॉलर से पाउंड, आप न्यूयॉर्क में डॉलर बेचोगे, रेट किसका दिया है, डॉलर बेचोगे, और रेट किसका दिया है सर, रेट दिया है पाउंड का। आप हो कस्टमर, आप डॉलर बेचोगे पर रेट तो पाउंड का दिया है, मतलब पाउंड खरीदोगे, और मतलब बैंक पाउंड बेचेगा तो महंगे में बेचेगा, बेचेगा तो महंगे में बेचेगा। आप डॉलर दोगे बैंक को, पर बैंक तो आपको पाउंड दे रहा ना भाई, रेट जिसका दिया उसकी बात करो, रेट किसका दिया पाउंड का, तो बैंक पाउंड बेचेगा, बेचेगा तो और महंगे में बेचेगा, तो मार्जिन क्या हो जाएगा प्लस, ये मिसप्रिंट है, यहां कर लेना point one two five percent. ठीक, ठीक है। अब यहां क्या है, आप पाउंड बेचोगे, यहां पहुंच गए पाउंड बेचोगे, रेट किसका है पाउंड का, तो मतलब बैंक पाउंड खरीदेगा ना सर, यस खरीदेगा, तो मार्जिन क्या हो जाएगा माइनस। बस आपको यहां मार्जिन बैंक क्या करेगा, बेचेगा कोई करेंसी तो महंगे में, खरीदेगा तो और सस्ते में। बस ये मार्जिन का एडजस्टमेंट आपको करना, बाकी और कुछ नहीं। सर एक क्वेश्चन करवाया था जिसमें मार्जिन आपने लास्ट में किया, क्योंकि वहां कस्टमर आया था, स्ट्राइक चल रही थी बैंक में, तो बैंक आपस में लेन देन करके आपको सिंगापुर डॉलर बेच रहा था, याद है वो क्वेश्चन? इसमें ऐसा नहीं है, इसमें खुद आप आर्बिट्रेजर हो और आप बैंक बैंक घूम रहे हो, कभी मुंबई जा रहे हो, कभी लंदन जा रहे हो, तो हर एक ट्रांजेक्शन के साथ मार्जिन का एडजस्टमेंट होगा। उस क्वेश्चन में ऐसा नहीं था, उस क्वेश्चन में आप कस्टमर थे और प्यार से बैंक से सिंगापुर डॉलर मांग रहे थे, तो बैंक जो आपको सिंगापुर डॉलर बेच रहा था ना, वो इधर कुछ प्लस माइनस करके आपस में लेन देन करके फिर आपको बेच रहा था, इसलिए सिंगापुर डॉलर बेचते समय मार्जिन प्लस हुआ। हाँ बोलो, समझ में आया ना? ठीक है सर, चलिए आगे। Question number ten, question number ten, question number ten, ये क्वेश्चन आया था आरटीपी नवंबर 2020 में रखा हुआ है क्वेश्चन, आरटीपी नवंबर 2020 का अच्छा क्वेश्चन है। लिखा हुआ Citi Bank quote JPY USD, अब सर मतलब एक येन बराबर इतना डॉलर, हो हो सर आप ही ने बताया ना, क्या बताया था, इसको क्या मान लेना, इसको वन मान लेना। तो सर एक व-, येन बराबर इतना डॉलर, यही बोलना चाहते हो सर? आपको शर्म आ रही है? हाँ बेटे मुझे शर्म आ रही है। सर एक बात बताऊं, सबसे बड़ा अगर देखा जाए पाउंड, अभी यहाँ जो चलेगा हमारा सबसे महंगा पाउंड, उससे कम यूरो, फिर डॉलर, उसके बाद रुपीस, उसके बाद येन, सबसे सस्ता येन, मानते हो? और आप कह रहे एक येन में इतना डॉलर आ जाएगा, अजीब सी बात नहीं करते हो। यस, यहाँ आईसीएआई, यहाँ आपको अपना मार्केट का नॉलेज चाहिए, और मार्केट का नॉलेज नहीं, बस इतना ही नॉलेज चाहिए कि यार पाउंड सबसे बड़ा है तो ठीक। अब यहाँ आप मुझे ये लेकर मत आ जाना कि नहीं सर अभी तो ये चल रहा है, अभी तो यूरो और डॉलर के बीच में झगड़ा चल रहा है, भाई मत, अभी ऐसे कर लो, ठीक। मार्केट में अभी क्या चल रहा है, हमारे क्वेश्चन में यही सीक्वेंस में काम होगा, तो उस हिसाब से ये गलत लिखा हुआ है, तो बोला जाता धोखा। हमें एक्चुअल में अब यहां सोच समझ के निकल-, लिखना पड़ेगा। ये दिया है येन पर डॉलर, एक डॉलर बराबर येन कभी भी ज्यादा ही आएगा 105 और 106.50, ठीक है। हांगकांग में भी दिया हुआ है ये, इसका मतलब क्या हो गया सर, एक येन बराबर इतना डॉलर। हाँ तो सर ये दिया हुआ है येन पर डॉलर, डॉलर, डॉलर पर येन, एक येन में कितना डॉलर, मतलब एक ऐसा कोट दे रखा है और एक ऐसा कोट दे रखा है। Are this quote identical, if not then how they are different? क्या ये जो कोट दिख रहा है ये दोनों आइडेंटिकल है? नहीं है, एक डायरेक्ट कोट है, एक इनडायरेक्ट कोट है। मतलब, मतलब, मतलब सिटी बैंक कहाँ की है सर? यूएस की है। तो यूएस बैंक के लिए, यूएस की है ना सिटी बैंक, तो यूएस बैंक के लिए ये कोट क्या है, डायरेक्ट के इनडायरेक्ट? यूएस के लिए। अब आगे फंसे, वहां तो मैंने बोल दिया था कि डायरेक्ट इनडायरेक्ट क्या होता, पूछेगा नहीं, पूछ लिया, अब क्या, क्या करोगे सर? यूएस में कौन सी करेंसी चलती है? डॉलर। ऐसे समझ में नहीं आएगा। रुपीस पर डॉलर इंडिया के लिए सर डायरेक्ट कोट। इंडिया के लिए डायरेक्ट कोट क्यों होगा? क्योंकि फॉरेन करेंसी का एक यूनिट बराबर कितना रुपए, फॉरेन करेंसी कितने की, तो यूएस में तो डॉलर ही चलता है और डॉलर का ही रेट दे रखा, तो ये कोट कौन सा हो जाएगा सर? इनडायरेक्ट कोट हो जाएगा। इनडायरेक्ट कोट कहां के लिए? डॉलर के लिए। ठीक, मेरे ख्याल से दिक्कत नहीं होगी। No, there are not Citi Bank quote direct quote for yen, Hong Kong bank quote direct quote for dollar. इसमें कोई शक है क्या? कोई शक नहीं। दूसरा क्वेश्चन।
Is there a possibility of arbitrage? क्या कोई आर्बिट्रेज की पॉसिबिलिटी है? तो यहाँ थोड़ी सी झंझट है सर। झंझट क्या है सुनो, झंझट ये है कि ये अलग-अलग दिया है। अगर काश ये हमको ऐसे दे देता, ये जो दिया है ना, ये काश ये वाला भी रेट ऐसे दे देता, येन पर डॉलर, तो लॉटरी लग जाती। फिर देखते डॉलर कहाँ सस्ते में मिल रहा है, कहाँ महँगे में बिक रहा है, जहाँ सस्ते में खरीदते महँगे में बेच देते। पर प्रॉब्लम है, एक तो ये दे दिया है और दूसरा डॉलर पर ये दे दिया है, तो ऐसे में तो पहचानना मुश्किल है। फिर उसको ठीक ठाक से लिखना पड़ेगा। अब ठीक ठाक से लिखेंगे कैसे? पहला वाला तो मैं लिख लेता हूँ, कहाँ का, सिटी बैंक वाला। सिटी बैंक वाला ये लिख लेता हूँ, मैंने लिखा, ये लिखा सिटी बैंक येन पर डॉलर, जो दिया है वो लिखा। पर इसको मैं वन से डिवाइड कर सकता हूँ। अगर मुझे दूसरे टाइप का, मुझे डॉलर पर येन बनाना तो वन से डिवाइड करना पड़ेगा, और जब जब भी वन से डिवाइड करते हैं, जो आस्क है वो बिड बन जाता है, जो बिड है वो आस्क बन जाता है। इसमें कोई शक है क्या? कोई शक नहीं। ऐसा क्यों कर रहे हैं वो, क्यों कर रहे हैं, मैं समझा दूँगा, जरा सोचते हैं। वन से डिवाइड किया, वन डिवाइडेड बाय एक सौ छह पॉइंट फाइव, तो ये आ गया, ठीक। और इसको वन से डिवाइड किया तो ये आ गया। ऐसा किया, लिख कर रख लिया, बाद में सोचूँगा क्यों कर। ऐसे ये वाला हांगकांग बैंक का दिया, उसको भी वन से डिवाइड कर दिया मैंने। वन से एक सौ सात कैसे आया, इसको वन से डिवाइड किया इधर, इसको वन से डिवाइड किया इधर, इसमें ये सारा काम हो चुका है। अब बोलो आर्बिट्रेज है कि नहीं है, तो जरा सोचते आर्बिट्रेज है कि नहीं है। अगर मैं सिर्फ कहता हूँ सिर्फ डॉलर के रेट की बात करूं, ये भी डॉलर का रेट है, ये भी डॉलर का रेट सर, तो ये दिख रहा है यहाँ तो डॉलर महँगा है, यहाँ डॉलर सस्ता है, तो यहाँ से खरीदेंगे। देखो ना कितना अंतर है यार। सर सिटी बैंक से डॉलर खरीदेंगे और हांगकांग बैंक में बेच देंगे। या फिर आप येन की भी बात कर लीजिए सर, यहाँ भी येन का रेट है, यहाँ भी येन का रेट है सर, तो येन यहाँ बहुत सस्ता है, येन यहाँ बहुत महँगा है, तो सर हांगकांग बैंक से येन खरीदेंगे और सिटी बैंक में बेच देंगे। अब बोलो ना आपके पास डॉलर है कि येन है, हम आर्बिट्रेज निकाल कर बता देंगे। यस, ये फायदा कब हुआ? जब मैंने कन्वर्ट कर लिया। तो चलो देखते हैं क्या कोई आर्बिट्रेज पॉसिबिलिटी है। Yes, since Citi Bank rate, Citi Bank का रेट क्या है ये, ठीक है, both rates are higher than Hong Kong bank, there is a possibility of arbitrage. ठीक है, वो तो दोनों ही रेट, बिड रेट और आस्क रेट दोनों की दोनों ज्यादा है, किससे, इससे। आप ऐसे भी कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं। आर्बिट्रेज गेन अगर आपके पास, इफ वी हैव है वो, we have yen one lakh, check करो, पॉइंट नंबर सी करवा रहा हूं।
Is there is an arbitrage opportunity then show how would you make profit from the given quotation. अगर आपके पास येन है, अगर आपके पास डॉलर है, अगर हमारे पास डॉलर है तो क्या करेंगे, अगर हमारे पास येन है तो क्या करेंगे। चलो तो पहले हम मान के चल रहे हैं कि हमारे पास येन है, क्या खरीदोगे? डॉलर। डॉलर खरीदोगे कहीं से, डॉलर बेचोगे कहीं। देखो डॉलर का रेट कहाँ है, डॉलर का रेट, डॉलर का रेट, सर ये डॉलर का रेट है और एक ये डॉलर का रेट है, तो डॉलर हम सब सस्ते में खरीदेंगे, तो डॉलर यहाँ से खरीदेंगे, बैंक डॉलर बेचेगा और बैंक डॉलर खरीद लेंगे। 106 पॉइंट इससे डिवाइड करेंगे और 107 से मल्टीप्लाई करेंगे, ये आ गया, तो ये हमारा फायदा होगा, सिंपल। बोले नहीं नहीं नहीं, अगर आपके पास डॉलर है तो, सर डॉलर है तो फिर हम येन की बात करेंगे, हम येन खरीदेंगे सस्ते में, येन बेचेंगे महँगे में, यहाँ से खरीदेंगे येन, डॉलर है और यहाँ बेचेंगे, तो बाय डॉलर कितने में, यहाँ 107 लिखा है, आप उसकी जगह आप ये भी यूज कर सकते हो, येन यहाँ से खरीदना, येन यहाँ बेचना। हमारे पास कौन सी करेंसी है? डॉलर। तो सर बैंक येन बेचेगा, इससे डिवाइड हो जाएगा और इससे मल्टीप्लाई हो जाएगा। आप ऐसा भी कर सकते हो, 1000 divided by point double zero nine three into point double zero nine four, answer आ गया 1010 अप्रोक्स आ गया, यहाँ राउंडेड ऑफ करके 1010.752, डिफरेंस आएगा 9.6 की जगह 10.752, ऐसा भी लिख दोगे तो भी चल जाएगा, ठीक है। ठीक है सर, इन्होंने 107 यूज किया, एक्चुअली उन्होंने कहा ये वाला रेट और ये वाला रेट तो बराबर रहते हैं, फ्रैक्शन की वजह से आ रहा है, आप ये वाला रेट की जगह उन्होंने ये वाला रेट यूज किया, डजंट मैटर। ये सर ये क्वेश्चन किसका, ये आईसीएआई का सॉल्यूशन है, पर चल जाएगा। खत्म करे कहानी, यस। तो ये था स्पॉट मार्केट आर्बिट्रेज और ट्रायंगुलर आर्बिट्रेज दोनों मैंने कहा। अब चल रहे हैं हम forward contract, point number 3 forward contract. हाँ जी, फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट क्या है ये समझाने की जरूरत नहीं है। अगर आपको ऐसा लग रहा है कि आपने इंपोर्ट किया, ठीक है, इंपोर्ट किया, तो जिस दिन इंपोर्ट किया आपने उसी दिन आपको, आपने यूएस से इंपोर्ट किया, तो जिस दिन इंपोर्ट किया उसी दिन डॉलर का पेमेंट करना जरूरी नहीं है। जब गुड्स आएगा, आने के, ऐसा थोड़ी नहीं कि अभी की आज ही इंपोर्ट किया, आज ही ऑर्डर दिया और आज ही गुड्स आ गया। जब गुड्स आएगा, जनरली शिप से आ रहा है, तो जब आएगा तब आपको डॉलर का पेमेंट करना सामने वाली पार्टी को।
अभी डॉलर का रेट क्या चल रहा है, मान लो अभी डॉलर का रेट चल रहा है एक डॉलर बराबर अस्सी रुपए, पर पेमेंट क्योंकि शिप आएगा तीन महीने बाद और तीन महीने बाद जो रेट है वो क्या होगा वो हमको नहीं मालूम। बैंक के पास जाओगे, सर एक काम करो ना आज ही डॉलर खरीद के रख लो, ऐसा कर नहीं सकते आप, आज ही डॉलर खरीद के नहीं रखोगे तो आपको तो डॉलर तो तीन महीने बाद ही खरीदना पड़ेगा। तो क्या आप टेंशन में आ जाओगे? हाँ सर टेंशन में आ जाएँगे हम। किस बात का टेंशन? कहीं डॉलर का रेट बढ़ना चाहे तो फिर एक काम होता है, आप बैंक के साथ फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट कर सकते हो, बैंक से बात कर सकते हो कि सुनो बैंक, हम आपके पास तीन महीने बाद आएँगे, आज ही बता दो कि हमको डॉलर कितने का मिलेगा, और डॉलर का रेट बता देता है बैंक, ठीक है। उसको बोलते हैं कि बैंक के साथ आपने फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट कर लिया, आपने अपनी चिंता खत्म कर दिया, ठीक। और ये फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट वैसे कब करना चाहिए? वैसे तो आपको रिस्क से बचना है ना, हमेशा कर लिया करो, पर फिर भी जब आपको ऐसा लग रहा है कि कहीं रेट बढ़ ना जाए इंपोर्टर को, तब आपको फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट करना चाहिए। मेरे ख्याल से आज पॉइंट नंबर थ्री तक ही करवा पाऊंगा, मतलब फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट तक ही हो पाएगा। मैं आपको सीधी सी बात बोल रहा हूँ। वैसे टारगेट था आज का कवर डील और आईआरपी और परचेसिंग पावर करवाने का, पर कुछ विशेष कारणों से आज की क्लास सिर्फ फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट तक चलेगी। फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट भी ऐसा नहीं है कि छोटा सा, बहुत सारे क्वेश्चंस उसमें आधा घंटा कम से कम लगने वाला है, हाँ, मतलब दो घंटे का था, दो घंटे तो हो गया, पर फिर भी फॉरेक्स दो पार्ट में नहीं हो पा रहा। फॉरेक्स के लिए कम से कम तीन पार्ट लगेगी। अ, कुछ चैप्टर्स हैं जिसमें आपको रिवीजन खुद को पुराने वीडियो देखकर ही करना पड़ेगा, क्योंकि यार टाइम पर हो नहीं पा रहा। तो देखा जाए तो मुझे ऐसा लग रहा है कि एक चैप्टर में और कोई करवा सकता हूँ आपको, एक चैप्टर और करवा सकता हूँ, क्योंकि फॉरेक्स में टाइम ज़्यादा लगेगा तो फिर मेरा शेड्यूल गड़बड़ हो रहा है, और हवा में रिवीजन करवाने का आप भी जान रहे हो कि सेंस नहीं है। तो पोर्टफोलियो करवाऊँ कि कुछ बच्चों का कहना सर मर्जर करवाइए, कि मर्जर करवाऊँ, देखते हैं। बाकी यार सुनो प्लीज, जिन्हें बिल्कुल ही जल्दी है कि नहीं फॉरेक्स की तीन क्लासेस क्यों ले रहे हो सर रिवीजन में, तो वो लोग उस पर जा सकते हैं। किस पर? अ, मेरा पुराना वीडियो है, चार घंटे का होगा, चार साढ़े चार घंटे का फॉरेक्स का, आप उस पर भी जा सकते हैं। अल्टीमेटली उसमें, इसमें बस इतना फायदा है कि नए क्वेश्चंस आपको साथ साथ मिल जाए। तो फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट की बात करते हैं, क्या है? तो एक एग्जांपल से मैं समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। एग्जांपल नंबर थर्टी, स्पॉट रेट दिया हुआ है। स्पॉट रेट का मतलब आज का रेट कि यार सत्तर रुपए पचास पैसे सेवन बिड और ask, three month expected spot rate का मतलब कि यार मुझे ऐसा लग रहा है कि रेट तीन महीने बाद बढ़ सकता है, ज्यादा हो सकता है, सेवेंटी फोर हो सकता है। मैं बैंक के पास गया, मुझे, मैंने बैंक को बताया नहीं कि मुझे क्या लग रहा, मुझे मन ही मन सोचा कि हाँ ठीक है सेवेंटी फोर हो सकता, बैंक को नहीं बता दे। बैंक से बोल रहा हूँ, बैंक, बैंक आपके यहाँ कुछ चल रहा है कि फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट? बोले हाँ थ्री मंथ वाला, वन मंथ के लिए चाहिए कि वन मंथ के लिए भी होता। मैंने कहा यार पागल हो, वन मंथ के लिए नहीं भैया, मुझे थ्री मंथ के लिए कॉन्ट्रैक्ट करना। बोले ठीक है थ्री मंथ, क्या रेट चल रहा? बोले seventy two point five zero में ले जाना। बैंक गलत बात है, अभी रेट चल रहा है, अगर मैं आपसे अभी डॉलर खरीदता हूं तो seventy one point two five का मिल जाएगा, और आप बोल रहे हो कि तीन महीने बाद सेवेंटी टू पॉइंट फाइव का मिलेगा। बोले हाँ हमको भी तो मालूम है कि रेट बढ़ने वाला है। सुनो आप क्या सोच रहे हो, आप कितना भी छुपा लो, आपको कैसे पता लगा कि रेट बढ़ने वाला है? आप हमारे पास आने से पहले ही पता लगा लिए होगे कि बैंक में फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट क्या चल रहा है। अगर फॉरवर्ड रेट ज्यादा चल रहा है तो आपका एक्सपेक्टेशन भी क्या होगा, आप भी एक्सपेक्ट कर सकते हो कि यार ज्यादा ही होगा। बेकार की बात करते हो, इतने में मिलेगा, करना है तो करो, नहीं तो मैंने कहा ठीक है सोचता हूँ। पहला क्वेश्चन पूछा जाएगा, क्या राम ने इंपोर्ट, यहाँ एक्चुअली सर कहाँ लिखा है कि राम ने इंपोर्ट किया? एक्चुअली ये जो एग्जांपल है ना, मैं डिजाइन विजाइन बना के करवाया होगा। जिन लोगों ने एग्जाम ओरिएंटेड बुक की कॉपी होगी ना इनके पास, उनमें प्रॉपर, अ, बना होगा डायग्राम पूरा। मान लो ये इंपोर्टर है, इंपोर्टर मैं कह रहा हूं कोई इंपोर्टर है, तो उसको कितने का लॉस हो सकता है, उसको कितने का लॉस हो सकता है, क्या उसकी एक्सपेक्टेशन है। जब भी एक्सपेक्टेड लॉस बोलेगा इससे कंपैरिजन मत करना, इससे कंपैरिजन करना, इसका क्या अनुमान है कि कितने रुपए का लॉस हो सकता है। अगर कितना डॉलर है लिख लेना भाई, एक लाख डॉलर, एक लाख ही है ना, सॉल्यूशन में एक लाख के हिसाब से किया होगा, देख लेता हूं फिर, एक लाख डॉलर ठीक है। तो, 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 तो अब कैसे करेंगे? अब राम सोच रहा, अगर मैं एक लाख डॉलर आज खरीदता तो मुझे पड़ता seventy one point two five का, पर अगर मैं तीन महीने बाद खरीदने का सोच रहा हूं तो मेरा एक्सपेक्टेड कैश आउटफ्लो सेवेंटी फोर के हिसाब से, it means seventy four minus seventy one point two five into दो लाख पचहत्तर हजार रुपए, two lakh seventy five thousand का मेरा एक्सपेक्टेड लॉस है। ये लॉस है, ठीक कर लेना भाई, एक्सपेक्टेड लॉस है दो लाख पचहत्तर हजार का। एक तो ऐसे भी निकाल सकते, मेथड नंबर टू ऐसे भी निकाल सकते, अगर मैं स्पॉट रेट पे खरीदता तो मुझे seventy one lakh twenty five thousand पड़ता, अगर मैं एक्सपेक्टेड स्पॉट रेट पे खरीदता तो मुझे सेवेंटी फोर लाख पड़ता, तो मेरा एक्सपेक्टेड लॉस कितने का है, दो लाख पचहत्तर हजार।
ठीक है, कौन सा मेथड ज्यादा अच्छा है? सर ये वाला, ये हर जगह नहीं चले। गलती से रेट घुमा कर दे दिया, गलती से रेट डॉलर पर रुपीस दे दिया, जीरो पॉइंट जीरो ऐसा कुछ दे दिया तो बैंड बज जाएगी, सीरियसली बता रहा हूँ। तो सर प्यार से क्या कर लो, प्यार से ऐसे कर लोगे ना तो फायदा है। और दिक्कत क्या है यार, नंबर भी तो मिलेगा ना। अगर हम डॉलर को इस पे खरीदते तो क्या, अगर हम डॉलर को 74 के हिसाब से खरीदते तो क्या, तो एक्सपेक्टेड लॉस बोला। जरूरत पड़ने पे आप चाहो तो ऐसे भी कर सकते हो, एक आध क्वेश्चन में मैंने ऐसा किया है, आप ऐसे भी कर सकते हो। तो वह क्या राम को फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट में एंटर करना चाहिए, हाँ कि नहीं? तो आंसर है यस। क्यों? क्योंकि फॉरवर्ड रेट कम है, किससे? एक्सपेक्टेड स्पॉट रेट से। तो जो चीज सस्ते में मिल रही है उसे सस्ते में क्यों ना ले, वही लिखा है expected spot rate is less than forward rate. Point number three क्या, अगर आपका आंसर है यस तो बताओ आपने लॉस में कितना बचा लिया फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट करने से। तो फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट कर रहा है तो भी ऐसा नहीं कि प्रॉफिट हो रहा है, लॉस ही हो रहा है। इसको किस किस का कंपैरिजन करोगे आप खुद देख लो, मैं इसका और इसका कंपैरिजन करूंगा। फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट करने से भी लॉस है पर उतना लॉस नहीं है, कितना जैसे अभी हुआ है, कितने का लॉस हुआ है ये देख लो। Calculation of loss if hedging is done, answer कितना आ गया एक लाख पच्चीस हजार, सेवेंटी टू माइनस सेवेंटी वन। मतलब जब भी फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट के हिसाब से बोलेगा तो किस किस के बीच में कंपैरिजन होगा, फॉरवर्ड रेट और स्पॉट रेट। और एक्सपेक्टेड लॉस पूछेगा तो स्पॉट रेट और एक्सपेक्टेड स्पॉट रेट, बस ये याद रखना। सर बारह लाख पचास हजार का लॉस, और पहले कितना हो रहा था सर? पहले जो हो रहा था, नहीं बारह लाख पचास हजार नहीं है, ये मिसप्रिंट है, एक लाख पच्चीस हजार का लॉस है। और पहले कितने हो रहा था? दो लाख पचहत्तर हजार का हो रहा था। अभी भी तो आपने लॉस बचा लिया, कितने रुपए बचा लिए? एक लाख पचास हजार रुपए बचा लिए। ठीक है सर। एक और क्वेश्चन है फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट फॉर एक्सपोर्टर, पढ़े इसको भी। एक्सपोर्टर शब्द लिखा है ना, यहाँ भले एग्जाम्पल में नहीं है पर आप समझ गए एक्सपोर्टर का मतलब क्या होता है। सर एक्सपोर्टर का मतलब होता है कोई एक पर्सन है और यूएस से उसने एक्सपोर्ट किया तो उसको मिलने वाला होगा, और क्या मिलने वाला होगा? डॉलर, डॉलर या पाउंड, यहाँ पाउंड मान लो, पाउंड मिलने वाला होगा। कितना पाउंड? सर पचास हजार पाउंड मिलने वाला होगा, यहाँ पचास हजार लिख लेना।
तो वो बैंक को बेचेगा, बैंक खरीदेगा पाउंड, कितने में खरीदेगा? 90। इसको किस बात का डर है? एक्सपोर्टर को किस बात का डर है? सर एक्सपोर्टर को इस बात का डर है कहीं रेट कम ना हो जाए। जो नब्बे रुपए में पाउंड बिक सकता है, पर आज तो आने वाला नहीं है, तीन महीने बाद आने वाला, तो कहीं वो कम ना हो जाए। और क्या लग रहा है उसको? लग रहा है कि कहीं 87.50 ना हो जाए। ओहो, लॉस हो सकता है। कितने का लॉस हो सकता है? इन दोनों के बीच का डिफरेंस, इसको क्या बोलेंगे? एक्सपेक्टेड लॉस। ये निकाल लिया, आप कैलकुलेशन देख लेना, एक लाख पच्चीस हजार का एक्सपेक्टेड लॉस। ठीक है, दूसरा तो बताओ राम को एंटर करना चाहिए? यस करना चाहिए। कैसे बताओगे? Sir forward rate is more than expected spot rate, hence Ram should, Ram ही नहीं, Ram should enter into forward contract. खत्म। अगर आपका आंसर है यस, यस ही होना था, तो क्या लॉस बचा पाओगे? यस। फिर से लॉस निकालेंगे, लेकिन ये लॉस इसके और इसके बीच का डिफरेंस निकालेंगे, मतलब एक रुपए का, पचास हजार का लॉस, ये पचास हजार है, इसको ठीक कर लेना। तो पहले लॉस कितना हो रहा था? एक लाख पच्चीस हजार, अब लॉस कितना हो रहा? पचास हजार। तो बोलो आपने कितना लॉस बचा लिया? सेवेंटी फाइव थाउजेंड, जैसे फॉरवर्ड को। ठीक है, एक और ये आता फॉरवर्ड प्रीमियम और डिस्काउंट। जनरली, जनरली क्या फॉरवर्ड रेट स्पॉट रेट से ज्यादा भी हो सकता, कम भी हो सकता। मान लो एक डॉलर अस्सी रुपए का है, एक डॉलर एटी टू का हो गया, तो बताओ क्या प्रीमियम पर है? सर डॉलर प्रीमियम पर, डॉलर महँगा हो रहा है, क्या महँगा हो रहा है? डॉलर महँगा हो रहा है, कितने रुपए से महँगा होगा? दो रुपए से। क्या इसको आप परसेंटेज में बता सकते हो? हाँ सर, दो डिवाइडेड बाय अस्सी, तो क्या हम परसेंटेज में निकालना है, और परसेंटेज में निकालना इंटू हंड्रेड कर लेना, पर इसको हमको एनुअलाइज निकालना पड़ता। मान लो ये तीन महीने का रेट है तो बारह डिवाइडेड बाय तीन करना पड़ेगा। प्रीमियम आपको मालूम है क्या महँगा हो रहा है, महँगा हो रहा है कि सस्ता हो रहा है। कोई कोई करेंसी महँगी होगी, कोई करेंसी सस्ती होगी। अगर करेंसी महँगी होगी तो हम कहेंगे कि ये प्रीमियम पर है, और करेंसी सस्ती होगी तो हम क्या कहेंगे, डिस्काउंट पर है। ठीक, तो ये एग्जाम्पल थर्टी एट मुझे बहुत पसंद आया था। तो एग्जाम्पल नंबर थर्टी एट, स्पॉट रेट दिया हुआ है, थ्री मंथ फॉरवर्ड रेट भी दिया हुआ है, प्रीमियम या डिस्काउंट निकालना है डॉलर में। मैंने कहा डॉलर में, और रेट किसका दिया है? डॉलर का ही दिया, तो कोई समस्या नहीं। अगर डॉलर में ही प्रीमियम या डिस्काउंट निकालना और रेट भी डॉलर का दिया तो कोई समस्या नहीं है, फॉर्मूले की जरूरत नहीं, पर फिर भी फॉर्मूला लगाया seventy one point two five forward rate minus spot rate, और बेस क्या आएगा? बेस में तो स्पॉट ही आएगा, बेस में तो पहले ही वाला रेट आता है यार, इंटू हंड्रेड आंसर आ गया four point five four percent premium. महँगा हो रहा ना, प्रीमियम इन डॉलर। लेकिन अब बोल रहा है अगर डॉलर प्रीमियम पे मतलब रुपया डिस्काउंट पे, हाँ बोलो हाँ, तो क्या वो 4.54% होगा? नहीं होगा। सर अभी जब आप क्लास स्टार्ट कर रहे थे तो आपने एप्रिसिएशन डेप्रिसिएशन समझाए थे, प्रीमियम का मतलब एप्रिसिएशन ही हुआ ना। उसमें आपने बोला कि सर अगर एप्रिसिएशन हुआ 5% का डॉलर में, मतलब रुपया में डेप्रिसिएशन हो रहा 5% का, वहाँ चलेगा, यहाँ नहीं चलेगा। सर कैसी बात करते हो, एक्चुअल में ये लॉजिकल है, वो भी वहाँ भी मैं लॉजिक देने की कोशिश किया हूँ मेरे जो क्लास के बच्चे हैं उनको, पर यार वहाँ तो मुझे आईसीएआई को फॉलो करना पड़ा है। ठीक है सर, बताओ ये क्या कहना चाहते हो? कहना ये चाहता हूँ भाई, प्रीमियम या डिस्काउंट किसमें मांग रहा है? रुपीस में, पर रेट किसका दिया है? डॉलर का तो चल जाएगा, नहीं चलेगा। हमें एक्चुअल में अब किसका रेट बनाना पड़ेगा? हमें रुपीस का रेट बनाना पड़ेगा, मतलब इसको 1 से डिवाइड करना। इट मीन्स ये जो रेट है इसको हमें रुपी डॉलर पर रुपीस और डॉलर पर रुपीस ऐसा बनाना पड़ेगा। तो 1 डिवाइडेड बाय 70.45, तो ऐसा 0 या ऐसे लिख लेता हूँ, 1 डिवाइडेड बाय 70.45 और 1 डिवाइडेड बाय 71.25। अब रेट किसका लिख निकला है? रुपीस का। अब हम रुपीस का आंसर दे सकते हैं और फिर हम फॉर्मूला तो वही लगने वाला जो लगेगा। एफ कितना है? एफ तो एफ है 1 डिवाइडेड बाय 71.25, एस कितना है? 1 डिवाइडेड बाय 70.45 और यहाँ कितना आएगा? 1 डिवाइडेड बाय 70.45। ये करना पड़ेगा। अगर रुपीज में बोला तो रुपीज का रेट निकालना पड़ेगा। कहना क्या चाहती हो? अगर प्रीमियम में डिस्काउंट रुपीज में दिया है पर रेट किसका दिया है? डॉलर का, तो फॉर्मूला उल्टा करना पड़ेगा। उल्टा मतलब 1 से डिवाइड करना पड़ेगा। नहीं बेटे, 1 से डिवाइड करके इसका जब डेरिवेशन करोगे, डेरिवेशन, तो आपको आश्चर्य होगा, स्पॉट रेट पहले आ जाएगा, फॉरवर्ड रेट बाद में आ जाएगा और फॉरवर्ड रेट नीचे आ जाएगा। सर ये, ये, ये याद नहीं रहेगा, ऐसे कर लेना। इसका डेरिवेशन करोगे तो ये ऐसे घूमेगा या इनटू हो जाएगा 70.45 और फिर आप कर लोगे और फिर फॉर्मूला ये निकल के आ जाएगा। मैं कोई फॉर्मूले का डेरिवेशन नहीं करवाऊँगा रिवीजन में, मैंने कसम खाया है, मैं बहक जाता हूँ, मैं बोलता हूँ नहीं यार बच्चों को मजा आएगा, नहीं यार नहीं चाहिए हमें मजा। ठीक है जी, आंसर आ गया 4.49% पर एम डिस्काउंट इन रुपीस। ठीक है जी, हाँ।
कहने का मतलब क्या है? कहने का मतलब है अगर डॉलर है, डॉलर में ही प्रीमियम डिस्काउंट मांग रहे हैं तो सीधा सीधा काम करेंगे। डॉलर है, डॉलर का रेट है, पर रुपीज में प्रीमियम या डिस्काउंट मांग रहे हैं तो हमको उल्टा करना पड़ेगा। ठीक है जी, चलिए जी आगे। Calculation of forward rate with the help of swap points. Swap points. अब सुनो एक और चक्कर, हम बैंक के पास गए, हमने कहा बैंक बताओगे स्पॉट रेट क्या चल रहा है रुपीस पर डॉलर। उसने कहा 80.45 और 80.75। मैंने कहा ठीक है, अब तीन महीने बाद चाहिए ना यार, ये तो स्पॉट है, तीन महीने बाद। तो बोले ठीक है थ्री मंथ स्वैप। उसने कहा 20 और 35। मैंने कहा मतलब तीन महीने बाद फॉरवर्ड रेट बीस रुपए है डॉलर। बोले नहीं भाई ऐसे बोला जाता है थ्री मंथ स्वैप। अरे करना क्या है, मुझे तो थ्री मंथ फॉरवर्ड रेट चाहिए। बोले वो आप निकालो। अरे कैसे निकाले? बोले भाई 80.45 में ये पैसा जैसा है, इसको क्या कर देना, प्लस कर देना, पॉइंट टू जीरो क्या कर देना, प्लस कर देना, और इसमें भी पॉइंट थ्री फाइव प्लस कर देना, जो भी आएगा वो आपका फॉरवर्ड रेट। अच्छा, मैंने कहा सीधा नहीं बता सकते थे? बोले सीधा नहीं बताते, हम ऐसे ही बताते। अच्छा, मैंने कहा मेरे समझ में आ गया, ठीक है। मैंने कहा मैं, मैं एक बार मैं निकाल कर देखूं। बोले ठीक है। बैंक बोलता आप निकाल कर देखो। चलो मैं टू मंथ निकालता हूँ, टू मंथ आप मुझे स्वैप दीजिए मैं निकालता हूँ। बोले ठीक है, पंद्रह और दस निकालो। मैंने कहा निकालना क्या है, कुछ भी बात कर रहा हूँ, मैं यूँ निकालता हूँ, plus point one five plus point one zero. बोले नहीं ऐसे नहीं। मैंने कहा वाह, अभी बोला था ना ऐसे। बोले ऐसे नहीं, अब ये प्लस नहीं होगा ये माइनस होगा। वाह कैसे? बोले सुनो बच्चे, अगर ये ऐसे है पहले कम फिर ज्यादा, असेंडिंग ऑर्डर तो प्लस होगा, पर ये डिसेंडिंग ऑर्डर है तो क्या हो जाएगा, माइनस हो जाएगा। ठीक है सर। और भी एक शब्द यूज होता है, प्रीमियम हो तो प्लस होगा, पर वो क्वेश्चन के साथ में डिस्कस करूंगा कि वो क्या है। अभी बस इतनी बात है कि कुछ नहीं है, ये, ये क्या चीज है, ये प्रीमियम या डिस्काउंट है। अगर असेंडिंग ऑर्डर में दस पंद्रह है तो स्वैप पॉइंट्स क्या होगा, ऐड होगा, और डिसेंडिंग ऑर्डर में तो क्या करेंगे, सब्सट्रैक्ट करेंगे और हम फॉरवर्ड निकालेंगे। ठीक है।
एग्जाम्पल के तौर पे लिखा था साठ रुपए पच्चीस पैसे, इसको कैसे लिख सकते हैं, साठ रुपए पैंतालीस पैसे। दस और पंद्रह है तो प्लस हो जाएगा और पच्चीस और पंद्रह है तो माइनस हो जाएगा, ठीक है, हो जाएगा ये। अब हमारे फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट के क्वेश्चन स्टार्ट हो रहा है। मैंने कहा था फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट के एक आध क्वेश्चन नहीं है, बड़े सारे क्वेश्चन है। अभी तक कॉन्सेप्ट ही कॉन्सेप्ट कर रहे थे, अब एग्जांपल्स। अगर मैं कहूँ जो मैं शीट दे रहा हूँ उसका 38 पेज हो चुके हैं, मतलब काफी कुछ हमने कर लिया, चिंता वाली बात। रिकॉर्डेड क्लासेस में दिक्कत यही है, अकेले अकेले बोलना होता। चलो जी, चले सर आगे। हाँ सर, चलो देखते हैं कितना आता। The following two way quotes appear in the foreign exchange market. ये क्वेश्चन अच्छा है, स्टडी मैट में भी है, पीएम में भी। खास बात सुनो, ये क्वेश्चन आया भी था, आया था, आया था, आया था, याद है मुझे। हाँ, यही तो क्वेश्चन है जिसमें स्प्रेड शब्द दे दिया था और बच्चे के दिमाग घूम गया। स्प्रेड दिया है तो परसेंटेज में कोई इसको परसेंटेज मान लिया, वैसा वाला क्वेश्चन डाला तो नहीं, दिखाऊँगा मैं आपको इसी अटेम्प्ट में, देख लेना, स्प्रेड शब्द यूज। ठीक है सर, स्पॉट रेट दिया है, फॉरवर्ड रेट दिया है, रिक्वायरमेंट, क्या रिक्वायरमेंट है? How many US dollar should a firm sell to get 25 lakh after 2 month. दो महीने बाद की बात करना, इस पे फोकस कर। अब फिर से पढ़ते हैं, मैं सबसे पहले क्या कर रहा हूं इस क्वेश्चन में, इसके झंझटों में नहीं जा रहा हूं, इस पे जा रहा हूं और ये फाइनल हो गया 2 मंथ, इधर फोकस करेंगे। अब पढ़ते हैं, how many dollar should a firm sell, किसी फर्म को 25 लाख रुपए चाहिए तो बताइए कितना डॉलर बेचेंगे हम बैंक को, मतलब बैंक डॉलर खरीदेगा, हाँ डॉलर का ही तो रेट दिया है तो बैंक डॉलर खरीदेगा 47 के साथ, ठीक है, हाँ बोलो ना यार, हाँ तो 47 से मल्टीप्लाई 25 लाख रुपए डॉलर का रेट दिया तो डिवाइड हो जाएगा, आंसर आ जाएगा इतना डॉलर, ठीक है जी। दूसरा, how many rupees is the firm required to pay obtain dollar two lakh in spot market, मतलब आप इसको भूल जाओ, इस पे फोकस करो। स्पॉट मार्केट से हमको डॉलर खरीदना है, मतलब बैंक डॉलर बेचेगा, हमको डॉलर खरीदना मतलब हम महँगे में खरीदेंगे, ऐसा समझ लो, या बैंक महँगे में डॉलर बेचेगा, मल्टीप्लाई किससे होगा 46.25, फाइनल आंसर आ जाएगा 92,50,000। कैसे क्वेश्चन आते हैं?
हाँ जी आए हुए हैं। पॉइंट नंबर थ्री मुझे अच्छा लगता है। Point number three, assume the firm has dollar sixty nine thousand in current account. Firm के पास सिक्सटी नाइन थाउजेंड डॉलर है और करंट अकाउंट में रखे, करंट अकाउंट में रखे तो इंटरेस्ट मिलेगा नहीं, तो इंटरेस्ट तो सिक्सटी नाइन थाउजेंड रहने दो भैया। पर अगर रुपी में इन्वेस्ट करोगे तो दस परसेंट का इंटरेस्ट मिलेगा। तो should the firm in cash, in cash है, in cash now, in cash the dollar now और टू मंथ लेटर। बोल रहा है भैया आपके पास दो ऑप्शन है, डॉलर पड़े रहने दो, सीधा दो महीने बाद, सीधा दो महीने बाद डॉलर बेच देना और बैंक डॉलर खरीदेगा तो sixty nine thousand into forty seven ऐसे कर, डॉलर पे कोई ब्याज नहीं मिलने वाला। दूसरा है सिक्सटी नाइन थाउजेंड को आज ही कैश में कन्वर्ट कर दो, कितने के हिसाब से, फोर्टी सिक्स, बैंक डॉलर खरीदेगा और फिर उसको ब्याज पे लगा दो दस परसेंट, दो महीने का ब्याज तो मिलेगा, तो बस वही किया होगा। तो सिक्सटीन पहला इनकैश कर दिया नाउ, अभी इतना फोर्टी सिक्स के हिसाब से कन्वर्ट किया और विथ इंटरेस्ट आ रहा thirty two lakh twenty six nine hundred, और दो महीने बाद इनकैश करेंगे तो सिक्सटी नाइन कितने के हिसाब से, फोर्टी सेवन के हिसाब से। बताओ क्या ज्यादा अच्छा है? दिल क्या बोल रहा है? दिल बोल रहा है कि यार बताओ ऐसा करंट अकाउंट किस काम का जिसमें ब्याज ही नहीं मिल रहा और इसमें तो ब्याज ही मिल रहा, तो ये अच्छा बेटे करेंसी फ्लक्चुएशन भी तो है, तो उस हिसाब से देखोगे तो ये हमारे लिए अच्छा, करेंसी बढ़ गई, एक रुपए से बढ़ गई ना, इस वजह से तो in cash after two month is better. अच्छा क्वेश्चन है ये भी, चुन चुन के क्वेश्चन सेलेक्ट किया है तो प्लीज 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 स्टडी मैट का क्वेश्चन पढ़े जी आगे। यस, इन मार्च 2009 the multinational industry make the following assessment of dollar rate per British pound एक सितंबर 2009। अभी क्या चल रहा है, मार्च, छह महीने बाद डॉलर का रेट, पाउंड का रेट ये हो सकता है, ठीक है। तो क्या इसके बेसिस पे आप एक्सपेक्टेड स्पॉट रेट बता सकते हो? हाँ, एक्सपेक्टेड तो हम कुछ भी बता सकते हैं यार, प्रोबेबिलिटी दी है, मल्टीप्लाई करेंगे, एक्सपेक्टेड स्पॉट रेट करेंगे, आंसर आ गया वन पॉइंट एट। ठीक है, ये तो आपको आता है। कुछ बच्चों का ये कहना है सर ये प्रेजेंटेशन आईसीएआई ने टेबल में कर, कर रखा है, डिजाइन बनाकर, आप वैसे भी कर सकते हो, टेबल में, टेबल में रेट लिख लेना, प्रोबेबिलिटी लिख लेना, रेट इंटू प्रोबेबिलिटी लिख लेना, आपकी मर्जी। वन पॉइंट एट वन, ठीक है। Point number two, if as of March दो हज़ार नौ, दो हज़ार नौ द सिक्स मंथ फॉरवर्ड रेट है वन पॉइंट एट जीरो।
आपको क्या लग रहा है, आप हो कौन ये तो नहीं मालूम। Should the firm sell forward its pound receivable, जो पाउंड आने वाला है, पाउंड आने वाला है, जो पाउंड आने वाला है उसको बेचेंगे तो डॉलर मिलेगा, तो क्या अच्छा है, जो होगा देखा जाएगा। तो उसमें आपको एक पाउंड बेचने पे वन पाउंड रिसीव होने वाला ना, 1.81 डॉलर मिलेगा, या फिर फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट करोगे तो 1.80 डॉलर मिलेगा। क्या अच्छा है सर, ज्यादा मिलेगा तो वो अच्छा हुआ है ना। तो expected spot rate is more than forward rate, hence firm should not sell its pound receivable. ठीक है जी, ठीक है सर, चलिए आगे। वाओ, ये मेरा फेवरेट क्वेश्चन है। इतना क्वेश्चन होगा यार, अभी देखते हैं जितना हो सकता फॉरवर्ड कवर को क-, खत्म करने की कोशिश कर रहा हूँ, उसी में सबसे ज्यादा क्वेश्चन उसी में। Question number 13, J K L limited, an Indian company, has an export exposure of Japanese yen 10 lakh receivable on 31 अगस्त 2014। आपको मिलने वाला है, यहाँ ऐसा एक पर्सन बना लोगे तभी समझ में आएगा क्वेश्चन। ये बैंक आपने एक्सपोर्ट किया है ना, ऐसे तो मिलने वाला है, और क्या मिलने वाला है, येन पता नहीं, 10 मिलियन है, 10 मिलियन येन मिलने वाला। तो कहाँ से, तो हम कहाँ के रहने वाले हैं, सीधा इंडियन, तो भाई इंडियन है येन, तो सीधी सीधी बात रुपीस पर येन, ये वाला कोट हमको ज्यादा है कि एक येन जो है वो कितने का बिकेगा, जो मिलने वाला वो बिकेगा। पर सब प्रॉब्लम ये है, Japanese yen is not directly quoted against Indian rupees, मतलब वो कह रहा है कि हमें नहीं मालूम, हमें नहीं दिया है रुपीस पर येन। तो क्या इन दोनों के अभी स्पॉट रेट निकाल सकते हैं इन दोनों रेट को यूज करके? पहले सावधानी से करना, एक रुपया बराबर नहीं, यहाँ तो रुपीस सर दिया हुआ है, वाओ, तो सर इसको ठीक से लिख ले कि इसको ठीक से लिख लेना। सर पहला दिया है रुपीस पर डॉलर और दूसरा क्या दिया होगा सर, येन पर डॉलर, और हमें चाहिए रुपीस पर येन। तो इन दोनों से क्रॉस रेट करके क्या ये निकाला जा सकता है? हाँ, हे भगवान, रुपीस ऊपर चाहिए और नहीं, रुपीस ऊपर चाहिए, रुपीस ही ऊपर दिया तो सीधा ये, और येन उसके बाद रुपीस, ठीक है।
दूसरा रुपीस पर डॉलर हमें ये नीचे चाहिए, ये येन ऊपर दिया तो वन से डिवाइड करना पड़ेगा। बात समझ में आ रही? रुपीस ऊपर चाहिए, रुपीस ऊपर ही है सीधा सीधा, तो ये उठा लिया। ये नीचे चाहिए, ये ऊपर है तो वन से डिवाइड करना पड़ेगा। तो इन दोनों की मदद से मैं क्या निकालूंगा, स्पॉट रेट निकालूंगा, और वो मैंने निकाल लिया स्पॉट रेट, ये आ गया point six zero eight zero spot. ठीक है, ठीक है सर। आगे इट इज एस्टिमेटेड, एस्टिमेटेड का मतलब समझ रहे हैं, estimated spot rate, expected spot rate. Yen will depreciate कितना हो जाएगा, 124 हो जाएगा। इट मीन्स जो आप लिख रहे हैं 102, इसकी जगह हो जाएगा 124, और जो डॉलर है वो 65 हो जाएगा, वो डॉलर 65 हो जाएगा। बेकार में घुस मत जाना कि नहीं डेप्रिशिएट कैसे हो रहा है यार, क्यों सोच रहा है, वो बोल रहा है कि ये हो जाएगा तो वो कर लो। तो फिर वापस निकालना पड़ेगा आपको, क्या निकालना पड़ेगा, एस्टिमेटेड स्पॉट रेट, और फिर क्या निकालना पड़ेगा, फॉरवर्ड रेट। वो तीनों मैंने निकाल लिया। This is estimated spot rate, expected नहीं, ये निकला क्या, फॉरवर्ड रेट। तीन चीजें निकाला मैंने, spot rate, expected spot rate और फॉरवर्ड रेट। और अब तो यूं बनेगा क्वेश्चन, मांगा क्या पहले ये तो देख लो, कैलकुलेट दी एक्सपेक्टेड लॉस। अगर शब्द आया है एक्सपेक्टेड लॉस तो किस किस के बीच में होता है ये बात समझना पड़ेगा। सर ये अगर हम येन बेचते, जो आ रहा दस लाख येन अगर बेचते तो अभी point six zero eight zero के हिसाब से बिक सकता है, लेकिन अगर हम फॉरवर्ड कवर नहीं करते तो इतने का बिकेगा, तो हमें कितने का लॉस हो रहा है, तो आंसर आ जाएगा आठ लाख अड़तीस। मल्टीप्लाई करना येन और येन का ही रेट निकाला हमने। ठीक, अगर हम हेजिंग नहीं करते, अगर हेजिंग इज डन बोलेगा तो फिर किस किस के बीच में, इस इसके बीच में। अगर हम हेजिंग करते तो भी लॉस है, कितने का लॉस है, सर ये निकल गया फिफ्टी फोर थाउजेंड। तो हेजिंग करने की वजह से लॉस घट के कितना हो गया, फिफ्टी फोर थाउजेंड। ये तो वाला हमने हमारे एग्जाम्पल में जो किया था उससे काम हो गया। अब एक क्वेश्चन है लास्ट में, तो बताओ फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट करना चाहिए कि नहीं, कर लेना चाहिए। और आपने बुक कर लिया फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट, और कितने पे बुक किया, point six zero two six. जो भी ये ना आएगा हम point six zero two six के हिसाब से भेज देंगे। बुक किया, हम बहुत खुश हैं, और वो डेट आ गई जिसका हमको इंतजार था, इकतीस अगस्त दो हज़ार चौदह। और मान लो उस दिन एक्चुअल स्पॉट रेट ये हो गया, एक्चुअल स्पॉट रेट ये हो गया, तो बताओ फॉरवर्ड कवर करके आप जस्टिफाइड है कि नहीं, आपने अच्छा किया कि नहीं किया। तो हमको इससे फिर क्रॉस रेट निकालना पड़ेगा, और फिर निकाला क्रॉस रेट और ये आ गया पॉइंट फाइव नाइन सिक्स।
तो फॉरवर्ड कवर इन्होंने ऐसे कर रखा, ये मैंने आईसीएआई के हिसाब से कर रखा, उसमें फिर लॉस निकाला मैंने कि देखो स्पॉट रेट से इतना और उस दिन लिया तो इतना, तो मुझे लॉस कितना हो गया 1,04,000। कौन सा वाला रेट लिया मैंने, 31/8 का। अगर मैं फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट नहीं करता और मैं पहुँच चुका है और उस दिन ये रेट हो गया, तो मुझे लॉस कितने का होगा, 1,04,000 का। उसकी अपेक्षा सर 54,000 का लॉस चलेगा ना यार। सर ये रेट निकाल के भी तो डिसाइड कर हो गया था ना, या एक्चुअल में रेट कितना हो गया 0.5976, फॉरवर्ड रेट क्या है 0.6, तो ये तो अच्छा है ना सर, यहीं से पता लग गया, पता लग गया। पर इंस्टीट्यूट एक कदम आगे चल रहा, प्रेजेंटेशन बोल रहा करूँगा तो पूरा करूँगा, बस। Least loss in forward cover, hence forward cover is justified. Institute के हिसाब से मैंने करवा दिया हूं, बाकी आपकी। चले जी आगे क्वेश्चन नंबर 14, कितने क्वेश्चन और है, 14 करना पड़ेगा, 17 करना पड़ेगा, 20 भी करना होगा, 24 बहुत बड़ा है यार, ये तो फॉरवर्ड का बहुत बड़ा है, टॉपिक खत्म करने में टाइम लग जाए। फॉरवर्ड कवर के बहुत क्वेश्चन है, पूरा फॉरवर्ड कवर करिए कि थोड़ा सा रुक जाए, पहले 24 देखते हैं फिर काम करेंगे। क्वेश्चन नंबर सॉरी 14 देखते हैं, 14। A company operating in Japan has today affected sales to Indian company. एक कंपनी कहाँ है? जापान, और एक कंपनी कहाँ है? इंडिया में। ऐसे कंपनी तो नहीं, मैं एक पर्सन ही बना देता हूँ क्योंकि बैंक और कंपनी फिर एक जैसी दिखेगी ना तो परेशान हो जाए। The payment being due in 3 month from the date of invoice. ठीक है, आइए इस क्वेश्चन में समस्या क्या है, आ-, आखिरी तक ये समझ में नहीं आता भाई कि हम जापान के रहने वाले कि इंडिया में के रहने वाले। कंपनी ऑपरेट कहाँ हो रही है? जापान में। ठीक है, अभी ऐसा लग रहा है यहाँ पहला सेंटेंस पढ़ गया कि हम जापान के, फिर बोला सेल्स किसको कर रही है? इंडियन कंपनी को। ठीक है, इंडियन कंपनी को सेल्स कर रही है मतलब इंडियन कंपनी पेमेंट करेगा। तो पेमेंट कब कर रहा है? 3 महीने बाद। कौन पेमेंट करने वाला? इंडियन कंपनी किसको पेमेंट करने वाला है? जापान कंपनी। ठीक है, द इनवॉइस कितना, इनवॉइस ये इंपॉर्टेंट है ना, बस यही इनवॉइस जो बन रहा है वो येन में बन रहा है। इनवॉइस है 108, और ये किसमें बना है? येन में। एट टुडे, और ये इक्विवेलेंट कितने के है सर? ये है 30 लाख रुपए के इक्विवेलेंट है। किसके इनवॉइस किसमें बना है, रुपीज में बना कि येन में बना? सर इनवॉइस येन में बना है, तो रिस्क किसको है? इंडियन कंपनी। इंडियन कंपनी को फॉरेन करेंसी का पेमेंट करना पड़ेगा, तो डर तो इंडियन कंपनी को है, और foreign exchange risk, risk management, यही तो नाम है चैप्टर का। मतलब किसके एंगल से बात हो रही है सर? इंडियन कंपनी के एंगल से ही बात होगी पक्का, किसी को तो रिस्क है क्योंकि इनवॉइस तो येन में। अगर इनवॉइस रुपीज में होती है, आज भी दोगे तो रुपया देना है, कल भी दोगे तो रुपया, तो बात ही खत्म। ठीक है, it is anticipated the exchange rate will decline by 10% over the 3 month period and in order to protect the yen payment, और काम की चीज हमें येन में पेमेंट करना, उसको प्रोटेक्ट करना, तो ये फिर से काम की चीज मिल गई हमको। The importer proposes to take appropriate action, और यहाँ भी बोला इंपोर्टर अप्रोप्रिएट एक्शन लेना चाहता है। The 3 month forward rate is presently quoted, forward rate दे रखा 3.3 येन पर रुपीज, ये काम की चीज है। मतलब सर येन पर रुपीज ये दिया है 3.3, ये क्या दे रखा है? ये दे रखा है forward rate. You are required to calculate the expected loss. आपको मालूम है एक्सपेक्टेड लॉस किस किस के बीच में, स्पॉट रेट और expected spot, and show how it can be hedged by forward contract. सबसे इंपॉर्टेंट हमें दो चीजें निकालना पड़ेगा, स्पॉट रेट और एक्सपेक्टेड स्पॉट रेट। तो अब मैं निकालने जा रहा हूँ स्पॉट रेट। अब स्पॉट रेट कैसे निकाला जाए? एक मेरा दिल कर रहा है 108 बाय 30, क्योंकि 108 लाख येन बराबर है 30, तो 108 डिवाइडेड बाय 30, तो 8 डिवाइडेड बाय 30, तो सर ये निकला 3.60। और ये क्या निकला सर? ये निकला येन पर रुपीस। कुछ बच्चों का ये कहना सर रुपीस 30 डिवाइडेड बाय 108 ऐसे भी तो कर सकते हैं, 30 डिवाइडेड बाय 108 ऐसे भी किया जा सकता है। तो आंसर आ रहा है पॉइंट, पेन भी साथ नहीं दे रहा है, 2777।
कुछ बच्चों का ये कहना, कुछ बच्चे ज्यादा थोड़ा सा ज्ञान दे रहे थे, बोले सर सुनो आप ही ने बोला है रुपीस पर येन, डायरेक्ट कोट निकालने से हमें आसानी होती है। भाई साहब सुनो, अगर ऐसे निकालो या ऐसे, कोई फर्क पड़ने वाला कि फर्क पड़ने वाला है, क्योंकि वो शब्द लिखे एक्सचेंज रेट डिक्लाइन हो जाएगा दस परसेंट, माइनस ही करना है, पॉइंट नाइन लिखना, पॉइंट नाइन इसको पॉइंट नाइन से मल्टीप्लाई करूँ या इसको पॉइंट, दोनों में बहुत ज्यादा अंतर आ जाए, ये हमारे काम का नहीं है सर। क्यों नहीं है? क्योंकि रेट जो दे रखा है, कोई ना एक ना एक रेट तो कुछ ना कुछ तो दिया है ना, और ये वाला दे रखा है, तो आपको इसी कोटेशन में बाकी रेट भी निकालना। इट मीन्स हमेशा मुझे येन पर रुपीस निकालना है, क्योंकि ये रेट ऑलरेडी दिया है, इसलिए इसमें भी मुझे येन पर रुपीस ही निकालना पड़ेगा जो मैंने निकाला होगा। ये आया 3.6 expected spot rate. Expected spot rate क्या बोल रहा है सर? 3.24। अब मैंने आपको क्या बताया था सर, एक्सपेक्टेड लॉस कैसे निकाला जाता है, स्पॉट रेट और इन दोनों के बीच का डिफरेंस क्या हो रहा है, ये न खरीदना पड़ रहा, ठीक। तो 108 लाख येन डिवाइडेड बाय थ्री पॉइंट तीस लाख का, और अगर हम इस एस्टिमेटेड स्पॉट रेट से खरीदे तो 108 डिवाइडेड बाय 3.2 33.33 लैक्स का, तो एक्स्ट्रा कितने का पड़ रहा है, 3.3। कुछ बच्चों का कहना है सर ना सर टाइम पास करते शॉर्टकट शॉर्टकट 3.6 माइनस 3.24 इंटू 10 मिलियन, हम्म, आएगा इससे, ऐसे कर लो भाई, कर लो, थोड़ी सी मेहनत लग रही है। ठीक है सर, तो प्लीज आपसे बोल रहा हूं कि एक्स्ट्रा दिमाग मत चलाओ, जो बता रहा हूं हर चीज सोच समझ के बता रहा हूं, इतना तो अनुभव है, मानते हो ना आप। शॉर्टकट से भी हो सकता है, शॉर्टकट से भी हो सकता है, सिर्फ मुझसे हो सकता है, आपसे नहीं होगा। और उसको बताने के लिए मुझे टाइम चाहिए, टाइम नहीं है, इसलिए जो बताया वैसे करते हैं। अगर हम फॉरवर्ड कवर में जाते हैं तो स्पॉट रेट पे 30 लाख 108 डिवाइडेड बाय 3.30 तो ये आ गया 2.7। तो क्या फॉरवर्ड कवर करने से हमारा जो लॉस है वो कम हो गया? यस, और कम के कम होकर कितना हो गया? 2.73 लैक्स। अच्छा क्वेश्चन है सर, ऐसे ही और कोई क्वेश्चन है क्या? नहीं, अब नहीं करवा रहा। क्वेश्चन नंबर कहां तक पहुंचे हम लोग? क्वेश्चन नंबर 17 तक। ठीक है सर, अभी तो कुछ भी नहीं हुआ, अभी तो हमारा फॉरवर्ड मार्केट ही चल रहा है, फॉरवर्ड कवर, फॉरवर्ड कवर ही चलेगा, फॉरवर्ड कवर लंबा भी है, ऐसा नहीं।
टोटल मिलाकर मैं फिर से बोल रहा हूँ तीन क्लासेस लगेगी। वैसे तीन पार्ट का टारगेट, दो पार्ट का टारगेट था, part number one, part number two, क्योंकि बच्चों के जितने मैसेजेस हैं और मुझे भी ऐसा लग रहा है फॉरेक्स के आने के चांसेस थोड़े से ज़्यादा, तो आपके लिए क्यों कुछ छोड़ूं, पूरा ही करवा दूं, अच्छे से करवा दूं। तो सर आज की क्लास, आज की क्लास मैं ओवर करूंगा, दो घंटे से ज़्यादा मैं कंटिन्यू पढ़ाना मेरे लिए थोड़ा सा मुश्किल हो। कल संडे है, पर कल क्लास अपलोड होगी मेरी जिम्मेदारी, दूसरा पार्ट, और मंडे को तीसरा पार्ट, एक चैप्टर और मैं अपलोड करूंगा इसके बाद, क्योंकि मेरी भी क्लासेस है, मैं भी, मेरा भी थोड़ा बिजी शेड्यूल चल रहा है, तो कोशिश करना इसके बाद आप थोड़े से ओल्ड वीडियो भी देख लोगे। मेरे ख्याल से पोर्टफोलियो मैनेजमेंट पे डिमांड ज़्यादा है बच्चों की, तो एक चैप्टर और अपलोड होगा जिसका नाम रहेगा पोर्टफोलियो मैनेजमेंट, ठीक, क्योंकि उसमें भी पार्ट दो तीन, दो पार्ट तो कम से कम उसमें लगेगा यार, वो भी तो बड़ा अच्छा चैप्टर है। तो आज के लिए सफिशियंट है। कल जो कल हम स्टार्ट करेंगे वो हम स्टार्ट करेंगे क्वेश्चन नंबर सेवनटीन से। कोई भी क्वेश्चन नहीं छुड़वाने वाला हूँ मैं, क्योंकि यार क्वेश्चन सारा ही कर लो, टेंशन ही खत्म करो। मेरे रिवीजन के भी बाद भी अगर आपको क्वेश्चन देखने पड़ रहे हैं तो फिर रिवीजन करवाने का मतलब ही क्या रह जाए। That's it, कल मिलते हैं, कल दो घंटे में। आज टाइम क्यों लगा मैं बता रहा हूँ, क्योंकि बेसिक्स में हमारा पूरा एक घंटा चला। कल टाइम नहीं लगे, कल तो बहुत सारे क्वेश्चन कर लेंगे एक साथ। Thank you so much, bye bye, good night.